आपको यह जानना है कि आपके घर में भगवान ने बच्चे के रूप में एक शुद्ध आत्मा को किसी पर्पस के साथ भेजकर आपको एक गिफ्ट दिया है, तो अब आप भी उसकी अच्छी तरह से परवरिश करके उसे अच्छे संस्कार दें, उसका अच्छा करियर बनाकर उसे इस दुनिया में मूल्यवान योगदान देने योग्य बनाएं। ये आपका भगवान को रिटर्न गिफ्ट होगा। आपके बच्चे वैसे ही बनेंगे जैसे आप हैं, तो वैसे ही बने जैसा आप उन्हें देखना चाहते हैं। बच्चे किसी ज़रूरी काम से हटकर नहीं हैं, बल्कि उनसे ज़रूरी कोई काम नहीं है। बच्चों को खिलौनों से ज़्यादा आपके वक्त की ज़रूरत होती है। बच्चों को सिखाएं कि कैसे सोचना है और क्यों सोचना है।
Hello dear parents, welcome to ideal parenting session. क्या आप इस बात पर बिलीव करते हो कि एटलीस्ट 90% पेरेंट्स बच्चों का करियर अच्छा बनाने के लिए और उन्हें उनकी लाइफ में Successful, Happy और हेल्दी बनाने के लिए दिन रात मेहनत करके पैसा कमाते हैं? क्या आप इस बात से एग्री हो? If yes say yes. Hello dear parents, मेरा नाम है Yogesh Kore. आइडियल पेरेंटिंग इस वर्कशॉप में मैं आपका स्वागत करता हूं। हमारा फर्स्ट पॉइंट ये है कि वर्तमान स्थिति में पेरेंट्स और उनके बच्चों के करियर के बारे में वास्तविकता क्या है। हर साल कंपटीशन बढ़ रही है, इस वजह से वो अपने बच्चों को एक से बढ़कर एक सुविधा देने के लिए हर रोज़ तैयार रहते हैं और बच्चों के लिए कितना भी पैसा खर्चा करने के लिए वो आगे पीछे नहीं देखते हैं। मतलब वो खुद पे पैसे कम खर्चा करेंगे, लेकिन पैसे बचाकर बच्चों का करियर अच्छा करने के लिए वो पीछे नहीं हटेंगे। क्या आप इस बात से एग्री करते हो? If yes say yes. अब वो अपने बच्चों के लिए इतना करते हैं, फिर क्यों इस दुनिया के 95% बच्चे जब बड़े होते हैं तो वो एवरेज लाइफ जीते हैं और सिर्फ 5% बच्चे बड़े होने के बाद रिच होते हैं, Successful होते हैं, उनकी लाइफ में खुश रहते हैं और वो निरोगी मतलब हेल्दी लाइफ जीते हैं। जैसे पहले मैंने कहा था कि 90% पेरेंट्स बच्चों के लिए कितना कुछ करते हैं, तो 90% पेरेंट्स के बच्चे उनकी लाइफ में Happy, Successful और हेल्दी होने चाहिए। फिर सवाल ये उठता है कि कमी कहाँ रह जाती है, क्यों 95% बच्चे बड़े होकर एवरेज लाइफ जीते हैं?
वैसे ही क्यों 95% बच्चे बड़े होकर अपने लिए कभी भी बड़े गोल्स को सेट नहीं करते हैं, और अगर करते भी हैं तो क्यों 4 या 5 दिनों में या पहले कई हफ्तों में या पहले कई महीनों में उन बड़े गोल्स को गिव अप कर देते हैं। अब हम ये सोचते हैं कि हमारे बच्चे उन 5% में आने के लिए एज अ पेरेंट्स हमें क्या करना होगा। क्या हम हमारे बच्चों को ग्रेट यानी महान बना सकते हैं ताकि वो उनकी लाइफ में बड़े गोल्स को सेट करें, उन्हें पाने तक कोशिश करते रहे, फिर वो उनकी लाइफ में हैप्पी, हेल्दी और Successful बन जाए। यस, ऑफ कोर्स ये पॉसिबल है। तो अब हम देखते हैं second fact, when your children will become great. इसका मतलब यह है कि आपके बच्चे कब महान बनेंगे, इसके बारे में वास्तविकता क्या है। अब मेरे और एक सवाल को ध्यान से सुनो कि इस पृथ्वी पर पिछले 500 सालों में आज तक कितने ग्रेट लोग पैदा हुए हैं? 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख या 10 लाख? तो मेरा यह जवाब है कि इस दुनिया में एक भी ग्रेट इंसान पैदा नहीं हुआ है। इस दुनिया में छोटे बच्चे ही पैदा हुए हैं जो जन्म से कभी भी ग्रेट नहीं थे, वो ग्रेट होने की प्रोसेस से गुजरे थे। है। मेरे और एक सवाल का जवाब दो, क्या लोग अपनी लाइफ में शरीर से ग्रेट होते हैं या अपने माइंड से वो ग्रेटनेस को अचीव करते हैं? ऑफ कोर्स आपका आंसर यही होगा कि ग्रेटनेस अचीव करने के लिए माइंड का ग्रेट होना ज़रूरी होता है और माइंड को ग्रेट करने के लिए उसमें ग्रेट सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना पड़ता है। तो सवाल यह उठता है कि ब्रेन का ग्रेट सॉफ्टवेयर कैसे बनता है? ब्रेन के ग्रेट सॉफ्टवेयर में आते हैं दो भाग। फर्स्ट हमारे ग्रेट बिलीफ्स और सेकंड हमारे ग्रेट थॉट्स। बच्चे जन्म से उन्हें मतलब ग्रेट बिलीफ्स को और ग्रेट थॉट्स को नहीं लाते हैं, वो एक ब्लैंक स्लेट के ब्रेन को लाते हैं और फिर उसमें आइडियल पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स, घर के बड़े लोग, teacher, coaches, relatives, neighbours etcetera etcetera, उनके जन्म से उनके 21वें साल तक ग्रेट बिलीफ्स और ग्रेट थॉट्स को वो इंस्टॉल करके उनकी लाइफ को ग्रेट बनाने के लिए मदद करते हैं। क्या ऐसा पहले किसी ने किया है? क्या ग्रेट फैमिलीज की पहली पीढ़ियों ने उनके बच्चों को भी ग्रेट बनाने के लिए कोई ऐसी एक प्रोसेस को फॉलो किया था जिसकी वजह से उनके बच्चे ग्रेट बन गए हैं? हमारा थर्ड पॉइंट यह है कि fact about children of successful families of India, Bharat के सफल परिवारों के बच्चों के बारे में वास्तविकता क्या है। सो, सबसे बड़ा फैक्ट अब मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। क्या आपको लगता है कि अगर आप और मैं अगर मुकेश अंबानी सर के घर में, टाटा फैमिली के घर में, या गोदरेज फैमिली के घर में, या बिरला फैमिली के घर में, या किर्लोस्कर फैमिली के घर में, इनके घर में जन्मे होते तो हमारी लाइफ, आज की लाइफ किस वजह से बेहतर होती? इस वीडियो को हम यहाँ पर सिर्फ दो मिनट के लिए पॉज करके हम सोचते हैं और लिखते हैं कि किन कारणों की वजह से हमारी आज की लाइफ बेहतर होती थी। तो इस सवाल का जवाब ये है कि उनके घर का एनवायरनमेंट, तो उनके घर का एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट, उनके घर का एक अलग ही एनवायरनमेंट, उनके जीवन सक्सेसफुली जीने के लिए बने बिलीफ्स, मतलब उनकी लाइफ को Successful बनाने के लिए उनके दिमाग में, उनके सबकॉन्शियस माइंड में जितने भी बिलीफ्स बने हैं उनकी वजह से आज हम हमारी लाइफ बेहतर होती थी। उनकी बड़ी सोच, उनके बड़े विचारों से निर्माण होने वाले हर रोज़ के कम्युनिकेशन, उनकी हर रोज़ काम करने की, उनकी लाइफ जीने की आदतें, उनका बिहेवियर मतलब उनका वर्तन, उनका किसी भी चीज़ को देखने का नज़रिया, फिर उनके करियर के लिए उनका स्कूल, उनके प्राइवेट ट्यूटर्स, उनकी elearning से पढ़ने की आदतें, उनका कॉलेज, उनका पोस्ट ग्रेजुएशन, उन्हें मिले हुए अलग-अलग पर्सनालिटी डेवलपमेंट के कोर्सेस, उनके जन्म से उनकी करियर तक बनी उनकी हंड्रेड परसेंट प्लान लाइफ। मैं ऐसे कोचेस को जानता हूं जो इनके जैसी बड़ी फैमिलीज जो होती है उनके बच्चों के जन्म से करियर की लाइफ तक की अलग-अलग जो उनकी एज ग्रुप होती है उन एज ग्रुप की भी वो प्लानिंग करते हैं। इसका मतलब यह है कि अमीर और Successful लोगों के घरों में पेरेंटिंग की एक्टिविटी अनजाने में नहीं होती है। ये तो पावरफुल एक्टिविटी है, ये तो कॉन्शियसली मतलब प्लान्ड एक्टिविटी है। मिडिल क्लास और एवरेज लाइफ जीने वाले लोगों में और अमीरों में यही सबसे बड़ा फर्क होता है। मिडिल क्लास और लोअर क्लास के लोगों को इस तक, इस लेवल तक की भी पेरेंटिंग की प्लानिंग होती है, ये पता ही नहीं होता है।
डेवलप्ड कंट्रीज जैसे कि अमेरिका, कनाडा और यूरोपियन कंट्रीज़ में मिनिमम 95% पेरेंट्स पेरेंटिंग के कोर्सेज को पूरा करते हैं और इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्रीज़ में या अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ में पेरेंटिंग के कोर्सेज भी होते हैं, ये 95% लोगों को मालूम ही नहीं होता है। यही वो कड़वा सच है जिसकी वजह से हमारी जैसी अन्य डेवलपिंग कंट्रीज़ में अभी भी रास्ते पर कचरा फेंकना, रास्ते में चलते चलते थूकना, प्लास्टिक की बॉटल्स को फेंकना एटसेट्रा एटसेट्रा कॉमन है। अमेरिका, कनाडा और यूरोप के सभी प्रगत देशों में मैनर्स और एटिकेट्स स्कूलों में पहले पेरेंट्स ने सीखे होते हैं और फिर जब उनके बच्चे स्कूलों में जाते हैं और सीखते हैं और पेरेंट्स को हर रोज़ उन मैनर्स और एटिकेट्स को फॉलो करते हुए देखते हैं तो वो भी अपने आप फॉलो करते हैं। इसलिए डेवलप्ड कंट्रीज़ में लोगों को रास्ते पर थूकना, कचरा फेंकना, रास्ते पर खाना फेंकना मतलब एक बड़ा अपराध करने जैसा लगता है। चलो अब ये मानते हैं कि इंडिया की इन बड़ी फैमिलीज़ में, जैसे मैंने बोला कि टाटा फैमिलीज़ में, गोदरेज फैमिलीज़ में, मुकेश अंबानी सर की फैमिलीज़ में अगर हमने जन्म नहीं लिया है और ये इनके फैमिलीज़ में जन्म लेना हमारे हाथ में नहीं था, लेकिन इन फैमिलीज़ की सोच क्या होती है, इन फैमिलीज़ के बिलीफ्स क्या होते हैं, मतलब विश्वास क्या होते हैं, इन फैमिलीज़ के दृष्टिकोण मतलब उनका एटीट्यूड कैसा होता है, उनके बिहेवियर मतलब उनका वर्तन कैसे होता है, उनका स्वभाव कैसे होता है, उनकी आदतें कैसी होती है। अगर इस इन सब के बारे में अगर हम जानकर हम अपने बच्चों को उनके जैसा बनाने के लिए अगर कोशिश भी करते हैं तो भी बहुत बड़ी बात है। हमें भी उन बड़ी फैमिलीज़ की तरह अपने बच्चों की फ्यूचर लाइफ की, बच्चों की फ्यूचर लाइफ की अच्छे से प्लानिंग करनी होगी। तो सवाल ये उठता है कि आदर्श पालक होने के नाते, आइडियल पेरेंट्स होने के नाते हमारा अब एक्शन प्लान क्या होगा? क्या हम हमारे बच्चों के माइंड को great beliefs, great thoughts, great attitude, great behaviours, great personal traits यानी कि व्यक्तिगत खासियतें और ग्रेट हैबिट से भर सकते हैं जिसमें वो उनकी लाइफ में ग्रेट बन जाए। आदर्श पेरेंट्स ही आदर्श बच्चों का निर्माण कर सकते हैं। तो क्यों कहीं पेरेंट्स आदर्श पेरेंट्स नहीं होते हैं और क्यों उनके बच्चे लाइफ में फेल्योर होते हैं? इसका जवाब ये है कि हर पेरेंट्स को ये मालूम होता ही नहीं है कि उनके लिए क्या करना ज़रूरी है। बहुत से पेरेंट्स बहुत से प्रॉब्लम्स में आज भी फंसे हुए हैं।
अब हम देखते हैं point number four, that is problems. Adarsh parents होने के नाते हमारे पेरेंट्स के रोल को हमें कभी भी गिव अप नहीं करना है, लेकिन आदर्श पेरेंट्स बनने के लिए आजकल पेरेंट्स कई प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं। और मैनेजमेंट में एक कंसेप्ट ये है कि अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए तो पहले आपको एग्जैक्ट प्रॉब्लम क्या है और एग्जैक्टली प्रॉब्लम कौन-कौन से है, इन सब का आपको पता होना चाहिए। अब हम देखते हैं कि आजकल के जो पेरेंट्स होते हैं वो किन प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं। सो, आजकल के पेरेंट्स के जो प्रॉब्लम है वो सौ साल पहले नहीं थे, तो पहले हम उन उन प्रॉब्लम्स को हमें सॉल्व करना होगा। तो आइए अब पहले देखते हैं कि ये प्रॉब्लम्स एग्जैक्टली क्या है। सो फर्स्ट प्रॉब्लम, बच्चे पेरेंट्स की सुनते नहीं है। बहुत से पेरेंट्स ऐसा कह, कहते हैं कि बच्चे पेरेंट्स की सुनते नहीं है। सेकंड, बच्चे मोबाइल पर, कंप्यूटर के सामने, टीवी के सामने, सोशल मीडिया पर एडिक्टेड होते जा रहे हैं। पॉइंट नंबर थ्री, बच्चों की संगत बुरी हो सकती है। इसका पेरेंट्स को हमेशा डर लगा रहता है, क्योंकि बुरी संगत से बच्चों पर गलत संस्कार हो सकते हैं और उनकी सोच निगेटिव या एवरेज लाइफ जीने की भी हो सकती है। पॉइंट नंबर फोर, बच्चे हेल्दी और न्यूट्रिशियस खाना नहीं खाते हैं, वो जंक फूड खाना पसंद करते हैं। पॉइंट नंबर फाइव, बच्चों को हर रोज़ के एक्सरसाइज की आदत कैसे लगाए। पॉइंट नंबर सिक्स, बच्चे खुद से पढ़ाई करने के लिए नहीं बैठते हैं, मतलब उनके पीछे पड़ना पड़ता है। सेवेंथ, हमारे बच्चों ने भविष्य में Successful होने के लिए हमारे बच्चों के बिलीफ्स मतलब उनके विश्वास कैसे कैसे बनाए, उनकी थिंकिंग मतलब उनके सोच कैसे बनाए, उनका एटीट्यूड मतलब उनका दृष्टिकोण कैसे बनाए, उनके पर्सनल ट्रेट्स मतलब उनका स्वभाव या व्यक्तिगत खासियतें तो वो कैसे बनाए, उनके पर्सनल ट्रेट्स कैसे बनाए, उनका बिहेवियर मतलब उनका वर्तन कैसे बनाए, और हैबिट्स मतलब उनकी आदतें, उनकी अच्छी आदतें कैसे बनाए या अच्छी आदतें उनमें कैसे डेवलप करें। तो पेरेंट्स को ये मालूम ही नहीं है। पॉइंट नंबर एट, बच्चों से अच्छा रिश्ता कैसे बनाएं जिससे बच्चों के और पेरेंट्स के बीच में एक बेस्ट कम्युनिकेशन हो, वो पूरी लाइफ के लिए हो। सो पूरी लाइफ के लिए एक बेस्ट कम्युनिकेशन कैसे बनाएं और बच्चे उसके बाद अपने मम्मी पापा या ग्रैंड पेरेंट्स का या सब बड़ों का रिस्पेक्ट कैसे करें। पॉइंट नंबर नाइन, बच्चों को वैल्यूज़ मतलब मूल्य, मैनर्स, एटिकेट्स, नैतिकता ये कैसे सिखाए, ये पेरेंट्स को मालूम ही नहीं है। पॉइंट नंबर टेन, बच्चों की ओवरऑल पर्सनालिटी को कैसे डेवलप करें। पॉइंट नंबर इलेवन, पेरेंट्स अपने डे टू डे काम में इतने बिजी होते हैं कि उन्हें ये मालूम ही नहीं है कि Ideal Parents बनने के लिए हाईली एजुकेटेड पेरेंट्स बच्चों के जन्म से ही पेरेंटिंग के लिए अलग-अलग कोर्सेज करते हैं ताकि वो कॉन्शियसली, मतलब वो पेरेंट्स कॉन्शियसली मतलब सोच समझकर पेरेंटिंग की लाइफ जिए, ना कि अनकॉन्शियसली मतलब अनजाने में पेरेंटिंग की लाइफ जिए। विदाउट प्रॉपर प्लान वो पेरेंटिंग की लाइफ नहीं जीते हैं। वो अपने बच्चों के लाइफ को शेप देते हैं और शेप देने के लिए वो पेरेंटिंग के ऊपर बहुत से कोर्सेज करते हैं, तो उन्हें ये मालूम होता है कि क्या करने से क्या होने वाला है। अगर उन्हें उनके बच्चों को पूरी लाइफ भर Successful, Happy और हेल्दी बनाना है तो ये विदाउट प्रॉपर नॉलेज और विदाउट प्रॉपर स्किल नहीं हो सकता है, ये उन्हें मालूम है। प्रॉब्लम नंबर ट्वेल्व, पेरेंट्स इस बात से अनजान है कि बच्चों को Successful बनाने के लिए पहले उनके दिमाग को कैसे डेवलप करें। प्रॉब्लम नंबर थर्टीन, अच्छी परवरिश के लिए घर का एनवायरनमेंट कैसा होना चाहिए। प्रॉब्लम नंबर फोर्टीन, बच्चों को दिए हुए टाइम का इफेक्टिव यूटिलाइजेशन कैसे कर सकते हैं। मतलब आप जो बच्चों को टाइम देते हैं तो क्या वो टाइम अगर आप पाँच मिनट देते हैं या दो मिनट देते हैं या आधा घंटा देते हैं या एक घंटा देते हैं या दो घंटे देते हैं, तो वो मे बी दो मिनट या मे बी वो पाँच मिनट या जो भी टाइम आप एज अ पेरेंट्स बच्चों को देते हैं तो उस टाइम का इफेक्टिव यूटिलाइजेशन होना चाहिए और वो कैसे करना है। फिर अगला प्रॉब्लम ये है कि पॉइंट नंबर फिफ्टीन, पेरेंट्स के पास इतना स्ट्रांग प्लान नहीं है कि जिससे वो अपने बच्चों को उनके लाइफ में सीरियस करें।
इस बात की चिंता न करें कि बच्चे आपकी बात नहीं सुनते हैं। चिंता इस बात की करें कि वो आपके वर्तन को हमेशा देख रहे हैं। बच्चे वो नहीं करते जो आप कहते हो, बच्चे वो करते हैं जो आप करते हो। हर बच्चे में सब कुछ होने की क्षमता होती है, हमें उस क्षमता को एनकरेज करना है। यदि हम अपने बच्चों को आकार नहीं देते हैं तो वो बाहरी वातावरण से आकार लेंगे, जो इस बात की परवाह नहीं करते कि हमारे बच्चे भविष्य में किस आकार के बनने वाले हैं।
बच्चों के पास दिमाग और पैर दोनों हैं, लेकिन उन्हें सही दिशा दिखाना हमारा कर्तव्य है। अगर हम बच्चों को अच्छी आदतों की आदत डाल दें तो उन्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है। अगर हम बच्चों को स्वयं अनुशासन मतलब सेल्फ डिसिप्लिन सिखा देंगे तो वो ज़िंदगी का मुश्किल से मुश्किल काम आसानी से कर पाएंगे।
पेरेंट्स को अगर इन प्रॉब्लम से बाहर आना है तो पहले उन्हें अपने बच्चों के माइंड में ग्रेट बिलीफ्स, ग्रेट थॉट्स, इन सब के ग्रेट सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना होगा। सो, अब हम देखते हैं point number five, that is ideal parents होने की शुरुआत कहाँ से होती है। Ideal parents होने के लिए, आदर्श पेरेंट्स होने के लिए पहले बच्चों के माइंड में ग्रेट बिलीफ्स और ग्रेट थॉट्स को इंस्टॉल करना ज़रूरी होता है। माइंड में सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने से पहले हमें यह समझना है कि माइंड के दो प्रकार होते हैं, कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड। हमारे पूरे माइंड में 95% होता है हमारा सबकॉन्शियस माइंड और सिर्फ 5% होता है हमारा conscious mind. Subconscious mind driver है तो हमारा कॉन्शियस माइंड कार है। सबकॉन्शियस माइंड न दिखने वाला सॉफ्टवेयर है जिसमें बचपन से प्रोग्रामिंग होती है। हमारे बच्चे जब बड़े होते हैं तो उनकी लाइफ को असली सक्सेस देने वाला होता है सिर्फ और सिर्फ सबकॉन्शियस माइंड, और वो हम उनके सात से आठ से दस साल तक उनके सबकॉन्शियस माइंड को बनाने का काम करते हैं। अब हमें थोड़ा-थोड़ा समझ में आया है कि बच्चों को ग्रेट बनाने के लिए उनके सबकॉन्शियस माइंड पर हमें एज अ पेरेंट्स काम करना ज़रूरी है। पॉइंट नंबर सिक्स, बच्चों को ग्रेट बनाने की रेसिपी क्या है? बच्चों को ग्रेट मतलब महान बनाने के लिए हमें ये समझना ज़रूरी है कि बच्चों का सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड एक दूसरे से अलाइन होना चाहिए। लेकिन क्या सबकॉन्शियस और कॉन्शियस माइंड में इंटरनली झगड़े हो सकते हैं? क्या उनके झगड़ों का असर बच्चों के या लोगों के लाइफ के सक्सेस या फेल्योर पर होता है? क्या ग्रेट लोगों का कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड एक दूसरे से अलाइन होता है जिससे वो ग्रेट होते हैं? क्या पेरेंट्स का रोल ऐसे होता है जिससे पेरेंट्स अपने बच्चों के दिमाग में लाइफ में ग्रेट बनने का जो सॉफ्टवेयर होता है वो इंस्टॉल करें?
मेरा ये ट्रेनिंग आपको, आपके बच्चों को और आपको भी ग्रेट बनने की एक प्रोसेस जो होती है उसकी रेसिपी देने वाला है। अभी मैं जो कंसेप्ट आपसे शेयर करने वाला हूं तो उससे आपको समझ में आएगा कि कैसे हम कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड के, ये दोनों माइंड के कॉन्फ्लिक्ट को मिटाकर उनमें अलाइनमेंट करके बड़े गोल्स को इजीली अचीव कर सकते हैं। पॉइंट नंबर सेवन, हमारे बच्चों को गोल के अचीवमेंट से दूर रखने वाले कौन से दो शत्रु होते हैं? पहले हमें ये समझना है कि गोल्स को पाने से हमारे बच्चों को दूर रखने वाला पहला शत्रु जो होता है वो उनके अंदर ही होता है। और जब तक हम हमारे बच्चों के अंदर के शत्रु को नहीं हराते हैं तब तक वो बाहर के शत्रु को कभी भी नहीं हरा सकते हैं। अंदर का शत्रु होता है उनके बिलीफ्स, उनकी सोच, उनके विचार, उनकी आदतें, उनका दृष्टिकोण, एटसेट्रा एटसेट्रा। बाहर का शत्रु मतलब कौन? बाहर का शत्रु मतलब गोल्स पाने के बीच में आने वाले ऑब्स्टेकल्स, चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स। पॉइंट नंबर एट, इस स्क्रिप्ट से बने वीडियो से मुझे यही समझाना है कि कैसे हम बच्चों के सबकॉन्शियस और कॉन्शियस माइंड के कॉन्फ्लिक्ट को मिटाकर उन्हें अलाइनमेंट कर सके, उनमें अलाइनमेंट ला सके और अपने बच्चों को बड़े गोल्स को अचीव करने योग्य बनाए। मैं आपको यहाँ पर कार का एक एग्जाम्पल देता हूँ। अगर कार के चार टायर्स में अलाइनमेंट है तो वही कार स्मूथली और स्पीडीली जा सकती है, लेकिन अगर एक टायर की अलाइनमेंट बराबर नहीं है तो क्या आपको लगता है कि वो कार स्मूथली और स्पीड से रास्ते पे जा सकती है? ऑफ कोर्स नहीं। 95% लोग जो एवरेज लाइफ जी रहे हैं उनके लाइफ में अलाइनमेंट का अभाव होता है, इसलिए वो अपनी मर्यादाओं के आगे नहीं जा सकते हैं। मतलब वो क्वांटम लीप नहीं लेते हैं। क्वांटम लीप मतलब आपने चांद पे चलने वाले इंसान को देखा होगा कि वो यहाँ पे रहता है और एक बड़ी छलांग लगा के वहाँ पे जाता है, फिर और बड़ी छलांग लगा के वहाँ पे जाता है, तो उसे कहते हैं क्वांटम लीप। तो क्वांटम लीप ले नहीं सकते हैं क्योंकि वो अपनी मर्यादाओं के आगे जाते नहीं है, वो अपने बिलीफ्स को तोड़ते नहीं है, मतलब वो अपने लाइफ में कुछ बड़ा रिजल्ट नहीं देते हैं, मतलब वो क्वांटम लीप नहीं लेते हैं। ये ट्रेनिंग प्रोग्राम आपके बच्चों के डेवलपमेंट के लिए है, वैसे ही ये ट्रेनिंग प्रोग्राम आपके खुद के डेवलपमेंट के लिए भी है।
पॉइंट नंबर नाइन, पहले जान लेते हैं कि सबकॉन्शियस माइंड का हमारे जीवन में रोल क्या होता है। अब पहले हम ये, हमें ये समझना है कि जन्म से ही हमें माइंड मिला है और सबकॉन्शियस माइंड ही हमारा पहला माइंड है, क्योंकि तब कॉन्शियस माइंड प्रेजेंट ही नहीं होता है। जन्म से लेकर आठ साल तक या दस सालों तक हमारा सबकॉन्शियस माइंड ही हमारे साथ प्रेजेंट होता है। हमारी लाइफ को 95% कंट्रोल करने का काम सबकॉन्शियस माइंड करता है, जो कंट्रोल करता है कि आप कैसे हो, आपके बिलीफ्स क्या है, आपका बिहेवियर क्या है, आपकी हर रोज की एक्शंस क्या होगी, आपके डीप थॉट्स क्या है, आपकी सोच कैसी है, आपकी पर्सनैलिटी कैसी है। पर्सनैलिटी मतलब आप रियलिटी में कैसे हो, आप कौन हो, आप कैसे हो, आपकी आइडेंटिटी क्या है, आपकी व्यक्तिगत खासियतें क्या है, मतलब आपके पर्सनल ट्रेट्स क्या है, आपके स्वभाव के वैशिष्ट्य क्या है, और इन सब का मिश्रण है कि आप कैसे हो। हमारा सक्सेस या फेल्यूर या हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बचपन से बने हुए प्रोग्रामिंग की वजह से है। सबकॉन्शियस माइंड में अगर अच्छा सॉफ्टवेयर है तो इंसान Successful है, वरना वो फेल्यूर हो सकता है। Point number ten, state of theta क्या है और बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में प्रोग्राम इंस्टॉल करने का असली समय कौन सा होता है। जन्म से लेकर सात, आठ या दस सालों तक हमारा सबकॉन्शियस माइंड ही बहुत ही ज़्यादा रिसेप्टिव मोड में होता है। वो रिसीव करते रहता है, वो सभी चीज़ों को समझने की दिन रात कोशिश करता है। वो सिर्फ इस दुनिया में सर्वाइवल के लिए काम करता है। वो जानने की कोशिश करता है कि कैसे ये दुनिया काम करती है। माइंड की इस स्टेट को कहते हैं स्टेट ऑफ थीटा, जो हिप्नोसिस की स्टेट होती है, जो कोई भी बच्चा पहले सात से आठ या दस सालों तक माइंड के इस थीटा स्टेट में ही होता है और इस स्टेट में वो हंड्रेड परसेंट प्रोग्रामेबल है। इसका मतलब ये है कि इस स्टेट में हम उनके ब्रेन का प्रोग्राम हम चाहे जैसा बना सकते हैं। हम उनके माइंड को हंड्रेड परसेंट सजेशंस दे सकते हैं और उनके माइंड को डायरेक्शन भी दे सकते हैं। हिप्नोटिज्म में लोगों के सबकॉन्शियस माइंड को थीटा स्टेट में लेके जाते हैं, उन्हें सजेशंस दे के उनके माइंड को डायरेक्शंस देते हैं, उनके पुराने गलत बिलीफ्स को तोड़कर नए बिलीफ्स को इंस्टॉल करते हैं। वैसे ही बच्चे तो उस ही स्टेज में ऑलरेडी होते हैं, थीटा स्टेज में ऑलरेडी होते हैं, तो हम उनमें जो चाहे प्रोग्रामिंग इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं।
इस एज में हम उनके गोल्स को स्ट्रॉन्ग डिज़ायर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उनके जो गोल्स होते हैं उन्हें हम स्ट्रॉन्ग डिज़ायर में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर किसी बच्चे का गोल है कि उसे पायलट बनना है, उसे एरोनॉटिकल इंजीनियर बनना है, उसे नासा में साइंटिस्ट होना है या उसे बड़ा बिजनेसमैन होना है, तो ये उसका गोल है। और फिर हम उसी गोल को स्ट्रॉन्ग डिज़ायर में कन्वर्ट कर सकते हैं उसके सबकॉन्शियस माइंड में प्रोग्रामिंग करके। बच्चे का सबसे बड़ा ड्राइवर होता है उसकी क्यूरियोसिटी, क्योंकि उसका सबकॉन्शियस माइंड एक बड़े मिशन पर होता है। उसका सबकॉन्शियस माइंड क्या होता है? एक बड़े मिशन पे होता है। क्या? क्योंकि वो क्यूरियस होता है। वो क्यूरियस कैसे होता है? वो क्यूरियस होता है कि ये दुनिया कैसे चलती है, क्या करने से क्या होता है, बटन दबाने से फैन चलता है, बटन दबाने से उजाला होता है और फिर उसी बटन को उल्टा दबाने से अंधेरा होता है। तो ये सब होती है क्यूरियोसिटी। हर बच्चा बहुत ही क्यूरियस होता है। पॉइंट नंबर 11, बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड के प्रोग्रामिंग की शुरुआत कहाँ से होती है? हर रोज़ बच्चे के माइंड में उसके पांच सेंसेस से बहुत सारी इंफॉर्मेशन आती है और फिर वो उसे अपनी तरह से समझकर अपना कंक्लूजन बनाता है। सो बच्चे के फाइव सेंसेस से इंफॉर्मेशन आती है और वो अपनी तरह से समझ के उससे अपना कंक्लूजन निकालता है। फिर उसमें मिले हुए एक्सपीरियंस से वो अच्छा एक्सपीरियंस था या बुरा एक्सपीरियंस था, तो इस उम्र में वो सिर्फ और सिर्फ यही समझता है। उसके लिए किसी भी सिचुएशन में सिर्फ अच्छा या बुरा यही एक्सपीरियंस होता है, जिसे वो सिर्फ पेन या प्लेजर के रूप में फील करता है। उसके लिए आने वाली हर सिचुएशन सिर्फ दो तरह की होती है, एक पेनफुल सिचुएशन और दूसरी प्लेजरेबल सिचुएशन। पॉइंट नंबर 12, उसके सबकॉन्शियस माइंड में जितना भी इनपुट आता है वो सिर्फ दो ही रूप में आता है, एक है पेन और दूसरा होता है प्लेजर। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स देता हूँ और उससे बनते हैं उसके कंक्लूजन्स और उससे बनते हैं उसके बिलीफ्स। मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर 1, बच्चा जब आग को हाथ लगाता है तो उसका हाथ जल जाता है, तो वो उसके लिए हो गई पेनफुल सिचुएशन और उसके दिमाग में इनपुट आ गया या उसके सबकॉन्शियस माइंड में इनपुट आ गया, आग मतलब पेनफुल, आग मतलब पेनफुल चीज। उसकी फिजिकल बॉडी को मिला था पेन। अब उसके माइंड में और उसकी बॉडी में स्ट्रॉन्ग कोऑर्डिनेशन हुआ कि जब भी आग दिखेगी उसकी बॉडी को इमीडिएटली पीछे उसका सबकॉन्शियस माइंड लेने वाला है। एग्जाम्पल नंबर 2, उसने सुना कि सांप ने एक इंसान को काटा और वो मर गया, तो उसके सबकॉन्शियस माइंड ने सांप मतलब पेनफुल चीज़ ऐसे इनपुट कर लिया और जब भी वो सांप को देखेगा तो वो डरेगा, तो वो हो गई उसके लिए पेनफुल चीज़, वो हो गया उसके लिए पेनफुल इवेंट। एग्जाम्पल नंबर तीन, जब वो दो साल का था तब एक छोटे से कुत्ते के बच्चे से वो खेल रहा था और उसको बहुत ही बड़ा मज़ा आया था, तो उसके सबकॉन्शियस माइंड में इनपुट हो गया, एक्सपीरियंस का इनपुट हो गया कि कुत्ते का बच्चा पपी मतलब प्लेजरेबल चीज़। तो इससे बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में पेन और प्लेजर के रूप में बिलीफ्स बनने शुरू होते हैं। अब सवाल ये आता है कि बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में बिलीफ्स कहाँ से आते हैं और वहाँ पर कैसे बस जाते हैं। पॉइंट नंबर थर्टीन, बच्चे अपने बिलीफ्स कैसे बनाते हैं। पहले सात, आठ या दस साल तक बच्चे सभी सिचुएशन या सभी इंफॉर्मेशन को सिर्फ पेन और प्लेजर के रूप में सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर करते हैं। अब कई इंफॉर्मेशन उसे मिलती है घर के लोगों के डिस्कशन से, घर के लोगों के कम्युनिकेशन से। For example mummy, papa, grandparents, uncle, aunty, इनके एक्सपीरियंसेस। पॉइंट नंबर फोर्टीन, आइए बच्चों के बिलीफ्स क्या और कैसे बनते हैं इसके पांच उदाहरण हम देखते हैं। जैसे कभी-कभी ग्रैंड पेरेंट्स अपने पास्ट के एक्सपीरियंस से घर में बातें करते हैं या कहते हैं कि मैंने चार बार बिजनेस करने की कोशिश की लेकिन मुझे हमेशा लोगों ने फंसाया है और कभी भी नए लोगों पर इमीडिएटली विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि ये दुनिया बदमाशों से ही भरी है। अब ये बार-बार सुनने से इस बच्चे की बिलीफ ये हो गई कि लोगों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, ये दुनिया एक डरावनी जगह है। तो उससे इस दुनिया को एसोसिएट किया, उसके सबकॉन्शियस माइंड ने इस दुनिया को एसोसिएट किया कि दुनिया मतलब पेन, दुनिया मतलब डरावनी जगह। और एक एग्जाम्पल देता हूँ, एक ग्रैंड पेरेंट्स ने अपने पुराने एक्सपीरियंस से बच्चे से कहा या घर में कहा या उनके दोस्तों से कहा, वहाँ पर वो बच्चा सुन रहा था, तो वो कह रहे थे, उन्होंने बहुत बार कहा था कि मैंने जो भी पैसा कमाया है वो तो सिर्फ और सिर्फ मैंने ट्रेनिंग से सीखकर ही अपने बिजनेस में अप्लाई करके पैसा कमाया है। तो उनका ये कहना था कि मैंने बिजनेस जो भी बढ़ाया है वो ट्रेनिंग की वजह से बढ़ा है।
इस दुनिया में अगर पैसा कमाना है तो ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है। अब बच्चे की बिलीफ बन गई कि पैसा कमाना है तो ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है, तो ट्रेनिंग मतलब उसके लिए हो गया प्लेजर। फिर दादाजी ने कहा कि मुझे लाइफ में हमेशा अच्छे लोग ही मिले हैं जिन्होंने मुझे बिजनेस को ग्रो करने के लिए बहुत मदद की और केवल उन सब की वजह से मैं बड़ा बिजनेस कर सका हूँ। ये दुनिया अच्छे लोगों से भरी है। तो अब बच्चे की बिलीफ बन गई कि ये दुनिया मतलब प्लेजर। अभी तक उसका कॉन्शियस माइंड बना नहीं है और जो भी उसे अपने एक्सपीरियंस से या दूसरों के एक्सपीरियंस से उसके पांच सेंसेस से इंफॉर्मेशन मिलती है या एक्सपीरियंसेस मिलते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ पेन और प्लेजर के रूप में ही उसके सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर होते हैं। मैं आपको और एक एग्जांपल देता हूं कि मम्मी बोलती है कि पैसा बहुत ही बुरी चीज़ है, ज़्यादा पैसों की वजह से झगड़े होते हैं। मम्मी ने बहुत बार बोला कि उसके पापा गुजरने से पहले सभी भाइयों में प्यार था, लेकिन पापा गुजरने के बाद पैसों के और प्रॉपर्टी के बंटवारे से सभी भाइयों में झगड़े शुरू हुए हैं और अब तो बहुत ही टेंशन बढ़ गया है। और अगर ये पैसा नहीं होता था तो हम सब भाइयों में अच्छा रिलेशन बनाए रखता था या अच्छा रिलेशन अभी भी रहता था। तो बच्चे की बिलीफ बन गई कि ज़्यादा पैसा मतलब पेन, कम पैसा मतलब प्लेजर, और अच्छे रिलेशंस अगर बनाने हैं तो पैसा ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मैं भी ऐसी उसकी बिलीफ बन सकती है क्योंकि मम्मी ऐसा घर में बहुत बार बोलती थी। मैं और एक आपको एग्जांपल देता हूं कि एक बच्चे के पापा सेल्स फील्ड में होते हैं, सो उनका डिपार्टमेंट होता है सेल्स, और वो कहते हैं कि सेल्स में बहुत पैसा है, मुझे अगर सेल्स छोड़कर दूसरे किसी डिपार्टमेंट में अगर जॉब मिल भी जाता है तो मैं वहाँ पर नहीं जाने वाला हूँ, क्योंकि सेल्स में मैं अपनी मर्जी से बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकता हूँ। तो बच्चे की बिलीफ बन गई कि सेल्स फील्ड मतलब प्लेजर। तो अब उसे, उस बच्चे ने अपने लिए ऐसा कंक्लूजन बना भी लिया कि जो हमें मालूम भी नहीं है, वो कंक्लूजन ये है कि सेल्स मतलब ज़्यादा पैसा, सेल्स फील्ड मतलब ज़्यादा पैसा। हमारे बचपन से हर रोज़ हमारे फाइव सेंसेस से उतनी इंफॉर्मेशन हमारे सबकॉन्शियस माइंड में गई है और हमारे इतने हज़ारों बिलीफ्स बने हैं जिन्हें हम आज लिख भी नहीं सकते हैं और उससे हम आज की लाइफ जी रहे हैं।
जब आप छः साल के थे, सात साल के थे या आठ साल के थे, तब तब उन 365 डेज में जब आप सात साल के थे तब वो 365 डेज तो उसमें से हर एक दिन आपको याद नहीं है, लेकिन उनमें से कई दिनों में आपके सबकॉन्शियस माइंड पर आपके पेरेंट्स ने, टीचर्स ने, कोचेस ने, रिलेटिव्स ने, नेबर्स ने कुछ ना कुछ हैमर किया था और वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में बिलीफ्स बने थे। और वो बिलीफ्स तभी कैसे बने थे ये आपको मालूम नहीं है, लेकिन वो सभी बिलीफ्स आपके सबकॉन्शियस माइंड में आज भी घर बना के बैठे हैं। तो इसका मतलब ये है कि आप सात, आठ या दस साल के थे तभी हर साल में और उन दिनों में, उन 365 डेज में आपके सबकॉन्शियस माइंड पर लोगों ने उनके एक्सपीरियंस की, उनके एक्सपीरियंस की इंफॉर्मेशन की आपके सबकॉन्शियस माइंड पर हैमर किया था और उससे आपके दिमाग में हज़ारों बिलीफ्स बने हैं और जिस बिलीफ्स की वजह से आपकी आज की लाइफ जो आप जी रहे हो तो वो आपकी लाइफ है। और वो बिलीफ्स अगर आप लेके चलोगे, अगर उन्होंने जो बिलीफ्स आपके सबकॉन्शियस माइंड में डाले थे, अगर वो एम्पावरिंग बिलीफ नहीं है, अगर वो लिमिटिंग बिलीफ्स है, तो आपकी लाइफ में एम्पावरमेंट नहीं मिलेगी, आपकी लाइफ में लिमिटिंग बिलीफ्स हो जाएंगे, नेगेटिव बिलीफ्स बढ़ने की संभावना बहुत ज़्यादा है। सो पॉइंट नंबर 15, आठ या दस साल के बच्चों के कितने बिलीफ्स बनते हैं। इस तरह से बच्चे आठ से दस साल तक अलग-अलग सब्जेक्ट्स के कम से कम पाँच हज़ार से ज़्यादा छोटे-छोटे बिलीफ्स और कंक्लूजन्स अपने सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर कर लेते हैं। और ये पाँच हज़ार बिलीफ जो होते हैं या उससे ज़्यादा बिलीफ्स होते हैं, ये होते हैं उसके सबकॉन्शियस माइंड के, जो सबकॉन्शियस माइंड का जो प्रोग्राम होता है वो प्रोग्राम इन बिलीफ्स, इन थॉट्स को मिलके बनता है। सो बिलीफ्स और कंक्लूजन्स के बनने के लिए पेरेंट्स से उनकी लाइफ के एक्सपीरियंसेस से मिली इंफॉर्मेशन तब ज़्यादा काम करती है, क्योंकि बच्चे के लाइफ में सात, आठ या दस साल तक उसके खुद के एक्सपीरियंस कम होते हैं, लेकिन घर के सभी सदस्य जब इंफॉर्मेशन देते हैं या एक दूसरे से बात करते हैं अपने एक्सपीरियंसेस के बारे में, अपनी सोच के बारे में, अपने बिलीफ्स के बारे में, वो घर में डिस्कशन करते रहते हैं या एक दूसरे से बोलते रहते हैं, तब बच्चे वो सुनते रहते हैं और वो सुनने से उनके कान से इंफॉर्मेशन जाती है और बार-बार हैमर होने के बाद, रिपीट होने के बाद वो उनके सबकॉन्शियस माइंड में एक स्ट्रॉन्ग नॉट बन जाती है और वो बनते हैं अपने बच्चों के बिलीफ्स।
पॉइंट नंबर 16, आप ही सोच सकते हो कि इंडिया के Successful और Happy फैमिली के सभी मेंबर्स के एक्सपीरियंस से अगर आपकी बिलीफ्स बनती तो आज आपके सबकॉन्शियस माइंड का प्रोग्रामिंग कैसे होता था। Example, Tata family, Kirloskar family, Godrej family, Mukesh Ambani sir की फैमिली, एटसेट्रा एटसेट्रा। उनके फैमिली के एक्सपीरियंस से, उनके फैमिली के जो अलग-अलग एक्सपीरियंस है जो हम सपने में भी कभी इमेजिन नहीं कर सकते हैं। रिच फैमिली के फाइनेंसेस के बारे में क्या बिलीफ्स होते हैं। करोड़ों रुपया कमाना बहुत इजी है। 500 करोड़ रुपया कमाने के लिए कंपनी ऐसे ऐसी फॉर्म करनी पड़ती है और ये ऐसा ऐसा करना पड़ता है। पॉइंट नंबर 17, पुअर फैमिली के फाइनेंसेस के बारे में क्या बिलीफ्स होते हैं। करोड़ों रुपया कमाना इतना इजी नहीं है क्योंकि उन्हें कैसे कमाया जाए इसका उन्हें नॉलेज और एक्सपीरियंस होता ही नहीं है। पॉइंट नंबर 18, बिलीफ्स के मुख्यतः दो प्रकार कौन से होते हैं। ये सभी बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में पॉजिटिव या निगेटिव कैटेगरी में जाता है, मतलब पेन और प्लेजर, मतलब लिमिटिंग बिलीफ्स या एम्पावरिंग बिलीफ्स, निगेटिव बिलीफ्स और पॉजिटिव बिलीफ्स। लिमिटिंग बिलीफ्स मतलब हमारे जो बिलीफ्स होते हैं वो हमें लिमिट लगाते हैं, और एम्पावरिंग बिलीफ मतलब हमारे जो बिलीफ्स होते हैं वो हमें पावर देते हैं। बच्चों की बिलीफ ऐसे बन सकती है कि पैसा कमाना पेन है या पैसा कमाना प्लेजर है, क्योंकि हमारे डिस्कशन से उनके कान से उनके सबकॉन्शियस माइंड में इंफॉर्मेशन जाते रहती है, रिपीट होते रहती है, फिर उनके पैसे के बारे में बिलीफ्स बन सकते हैं। मैंने हमेशा मेरे बच्चों को बचपन से ही यही सिखाया है कि करोड़ों रुपए कमाना बहुत ही इजी है और उसके लिए तुम्हें ये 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 करना होगा। पॉइंट नंबर 19, कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड में क्या फ़र्क होता है। बच्चों का सबकॉन्शियस माइंड एक ब्लैंक स्लेट है, आप उस पर जो भी लिखोगे वो उसमें बिलीफ के तौर पर हमेशा के लिए रहने वाला है। अब 7, 8 या 10 साल के बाद सबकॉन्शियस माइंड जन्म देता है कॉन्शियस माइंड को। सबकॉन्शियस माइंड पेन और प्लेजर के इमोशन से बना होता है, मतलब उसमें इमोशंस होते हैं, उसमें रिपीटेशन होता है।
और कॉन्शियस माइंड ये थॉट का मतलब सोचने वाला माइंड होता है। हम बड़े होकर जो भी सोचते हैं और जिस तरह से सोचते हैं, वो सोचने का पैटर्न जो बना है वो सबकॉन्शियस माइंड का फल है। बच्चे जब बड़े होते हैं तो अगर उन्हें कोई कुछ कहता है तो वो सोचते हैं और सोचने वाला माइंड होता है कॉन्शियस माइंड। सबकॉन्शियस माइंड में बने हुए बिलीफ से हमारा कॉन्शियस माइंड बाद में सोचता है और एक्शंस भी लेता है। पॉइंट नंबर ट्वेंटी, बच्चों की क्यूरियोसिटी, सवाल पूछने से और उनके बिलीफ्स बनने का रिश्ता क्या है। सात, आठ या दस साल के बाद बच्चे ज़्यादा क्वेश्चन पूछना शुरू करते हैं क्योंकि उन्हें बहुत सी बातें जाननी होती है जिसमें उन्हें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम बिलीफ्स बनाते हैं। बच्चों को ज़्यादा सवाल पूछने दे और उनके सही जवाब दो या कॉन्फिडेंस बिल्ड करने वाले जवाब दो या आंसर दो। सो आपके आंसर्स ऐसे होने चाहिए कि आपके आंसर से उनमें कॉन्फिडेंस बिल्ड होना ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे आपको सवाल पूछेंगे, आप जवाब दोगे तो वो जवाब अगर निगेटिव है तो उनकी निगेटिव बिलीफ्स बन सकती है। अगर वो जवाब उनके लिए पॉजिटिव है या उनके लाइफ के लिए कॉन्फिडेंस बिल्ड करने वाले हैं तो उनके पॉजिटिव बिलीफ्स बनेंगे, जिसकी वजह से वो डेफिनेटली लाइफ में Successful होने वाले हैं। अगर आपने अपनी लाइफ में बड़ी अचीवमेंट्स नहीं की है तो आपके आंसर से उन्हें गलत बिलीफ्स मिल सकते हैं या उनके सबकॉन्शियस माइंड में गलत बिलीफ्स बन सकते हैं जो उन्हें भविष्य में बड़ी एक्शंस लेने नहीं देंगे। इसलिए आप अगर उनके सवाल का जवाब नहीं दे सकते हो तो आप उन्हें Successful लोगों के पास लेके जाओ और वो उन्हें जवाब देंगे, जिसकी वजह से वो अपने माइंड में, अपने सबकॉन्शियस माइंड में अच्छे अच्छे बिलीफ्स बना सकते हैं, क्योंकि सवालों के जवाब से ही उनके बिलीफ्स बनने वाले हैं जो उनकी पूरी लाइफ में उन्हें गोल सेट करने के लिए और हर रोज़ एक्शंस लेने के लिए, सो गोल सेट करने के लिए और हर रोज़ एक्शन लेने के लिए, अपनी हैबिट फॉर्म करने के लिए मदद करने वाले हैं। बच्चों के मन में जो भी सवाल आते हैं वो इस दुनिया की रियलिटी के बारे में जानने के लिए होते हैं। सो प्लीज़ उन्हें दबाएं नहीं, उन्हें सवाल पूछने दें। पॉइंट नंबर 21, बच्चों के कॉन्शियस माइंड को कौन गाइड करता रहता है? बच्चों के कॉन्शियस माइंड में जो भी विचार आते हैं तो वो गाइड करने वाला होता है उनका सबकॉन्शियस माइंड। अब बच्चे बड़े होते हैं, दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, इक्कीस या बाईस साल के हो जाते हैं, और साइंस कहता है कि बच्चों के इस उम्र तक उनकी बिलीफ्स एकदम स्ट्रांग हो गई होती है, हार्ड वायर्ड, और उनका माइंड एक परफेक्ट प्रोग्रामिंग बन जाता है। मे बी वो अच्छा हो सकता है, मे बी वो गलत हो सकता है। वो पेरेंट्स की सोच से, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, इन सभी के एक्सपीरियंस से बड़े पैमाने पर Successful होने का या एवरेज लाइफ जीने का उनके उस तरह का माइंड प्रोग्रामिंग बन जाता है। मतलब पापा के, मम्मी के एक्सपीरियंस से, फैमिली के एक्सपीरियंस से, रिलेटिव्स के एक्सपीरियंस से, लोगों के कहने से उनके माइंड का एक प्रोग्राम बन जाता है। तो क्या हम उनके निगेटिव बिलीफ्स को हराकर उनमें पॉजिटिव और एम्पावरिंग बिलीफ्स को इंस्टॉल कर सकते हैं? तो इसका आंसर है हाँ। आप यहाँ पे डरो मत, ये तो ओल्ड बिलीफ्स है, लेकिन उसमें थोड़ा सच भी है। लेकिन अब मॉडर्न साइंस कहता है कि उन बिलीफ्स को न्यूरोप्लास्टिसिटी से या ब्रेन प्लास्टिसिटी से, ब्रेन प्रोग्रामिंग से चेंज किया जा सकता है और नया प्रोग्रामिंग उनमें इंस्टॉल किया जा सकता है। वैसे ही आप हमारे The Corporate Coach इस ऐप पर जाकर प्लान लाइफ की 13 कैटेगरीज को देखो, जिसमें Successful लोगों के सैकड़ों बिलीफ्स दिए हैं, जो आप खुद के और आपके बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड के प्रोग्राम में या प्रोग्रामिंग करते समय उसमें इंस्टॉल कर सकते हो। पॉइंट नंबर 22, अब हम एक एग्जाम्पल देखते हैं जिसमें आपको ये समझ में आएगा कि क्यों कई बच्चे बड़े होकर बड़े-बड़े गोल्स अचीव नहीं करते हैं। 23 साल का एक लड़का एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट कोर्स में जाता है और वहां पर मोटिवेटेड होकर एक साल में 1 करोड़ रुपया कमाना है, ये गोल लेता है। गोल सेटिंग की जो प्रोसेस होती है उस कोर्स में वो हाफ प्रोसेस है। तब उसे एक्शन प्लान भी लिखना होता है और हर रोज एक्शन लेने के लिए उसे नई हैबिट्स को खुद से फॉलो करना ज़रूरी होता है। So goal setting, writing action plan और उसके लिए इंपॉर्टेंट हैबिट्स, ये एक हाफ प्रोसेस है, क्योंकि गोल सेट किया है, फिर प्रोसेस भी लिखी है और फिर उसके लिए प्रोसेस मतलब एक्शन प्लान और उसके लिए कौन-कौन सी हैबिट्स चाहिए वो भी लिखा है। गोल को अचीव करते समय कई स्पेसिफिक एक्शंस को कंफर्म लेना ही पड़ता है। मतलब आपको ये गोल अचीव करना है तो आपको ये इन एक्शंस को लेना ही होगा, ज़रूरी है। So without this specific actions goal cannot be achieved.
मैं यहाँ पर और एक एग्जाम्पल देता हूँ। बच्चे लिखते हैं मुझे स्कूल टॉपर बनना है, बच्चे लिखते हैं बड़े होकर मुझे एक साल में करोड़ रुपए कमाना है, तो यह हो गया गोल। पॉइंट नंबर 23, सक्सेस की डेफिनेशन क्या है? So goal in written form plus action plan का creation plus habits of action to be taken every day, ये तीनों एक साथ होते हैं तो होता है सक्सेस। पॉइंट नंबर 24, बच्चे गोल्स को गिव अप क्यों कर देते हैं? सो, उसने डिसाइड किया था कि मुझे एक साल में एक करोड़ रुपए कमाना है, कई दिनों बाद वो एक्शंस लेना स्टॉप कर देता है। तो उसे उसका कोच पूछता है कि तूने एक्शंस लेना क्यों स्टॉप किया? तब वो कहता है कि मुझे लगने लगा कि ये पॉसिबल नहीं है, मुझे अंदर से डर लगने लगा, मुझे अंदर से अनईजी फील होने लगा, मैं बेचैन हो गया, मुझे चिंता होने लगी, मैं नर्वस हो गया, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो उसने जो भी कहा वो थे उसके इमोशंस। फॉर एग्जाम्पल, डर लगने लगा, अनईजी फील कर रहा हूं मैं, बेचैनी बढ़ रही है, चिंता होने लगी, परेशानी, डर लग रहा है, ये सभी उसके इमोशंस है। और इमोशंस आते हैं कभी भी, इमोशंस कहाँ से आते हैं? इमोशंस आते हैं सबकॉन्शियस माइंड से, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड ये इमोशंस का माइंड है। सबकॉन्शियस माइंड पेन और प्लेजर के इमोशंस का माइंड है। कॉन्शियस माइंड सोच का माइंड है। हम यहाँ पर समझने वाले हैं कि कॉन्शियस माइंड ने गोल सेट किया, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड, बॉडी को एक्शन लेने के लिए कहने वाला माइंड कौन सा होता है? Subconscious mind. So conscious mind ने गोल सेट किया, लेकिन बॉडी को एक्शन में कौन लाने वाला है? Subconscious mind. सबकॉन्शियस माइंड कैसे बना होता है? इमोशंस का बना होता है। सो बॉडी को गाइड कौन करने वाला होता है? एक्शन लेने के लिए कौन बोलने वाला होता है? बॉडी के पीछे लगने वाला कौन होता है? सबकॉन्शियस माइंड। हर रोज काम करने के लिए एक्शंस लेने का काम हमारी बॉडी करने वाली है, लेकिन हमारी बॉडी पर परिणाम करने वाला है हमारा सबकॉन्शियस माइंड। कई इमोशंस हमारे बच्चों को आगे जाने से रोकती है और उनकी आशा भविष्य में गोल को, बड़े गोल्स को पाने की जो आशा होती है वो हमारे बच्चों की कम हो जाती है। अब हमें तो ये पता है कि इमोशंस आते हैं हमारे सबकॉन्शियस माइंड से। सो बच्चे जब बड़े होते हैं तो वो गोल लेते हैं कि मुझे एक साल में एक करोड़ रुपया कमाना है। ये सोचने का काम करता है कॉन्शियस माइंड। बच्चे जब बड़े होते हैं तो वो गोल सेट करते हैं कि मुझे हर साल एक करोड़ रुपया कमाना है।
ये सोचने का काम करता है conscious mind. Point number 25, average life जीने वाले गरीब लोगों के मनी और फाइनेंसेस के बारे में बिलीफ्स क्या होते हैं। अब सबकॉन्शियस माइंड के अलग-अलग कंपार्टमेंट होते हैं और उसमें कंपार्टमेंट होता है मनी और फाइनेंस का कंपार्टमेंट, और उसमें उसके कुछ नेगेटिव बिलीफ्स बचपन में इंस्टॉल हुए होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक एवरेज इंसान को करोड़ों रुपया कमाना डिफिकल्ट है। सेकंड, करोड़ों रुपया कमाने के लिए बहुत हार्डवर्क करना पड़ता है। थर्ड, करोड़ों रुपया कमाने के लिए इंसान नेचुरली टैलेंटेड होना ज़रूरी होता है और मैं वैसा नहीं हूँ, मेरे पास वो नॉलेज है ही नहीं। फोर्थ, करोड़ों रुपया कमाने के लिए आई थिंक पैसा नसीब में होना ज़रूरी है। फिफ्थ, करोड़ों रुपया कमाने के लिए पहले खुद के पास बड़ी इन्वेस्टमेंट होनी ज़रूरी है, खुद के पास पैसा होना ज़रूरी है, फिर वो इन्वेस्ट करेंगे, फिर वो इन्वेस्ट करने के बाद हमें और पैसा मिलेगा, लेकिन मेरे पास तो अब इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा है ही नहीं। सिक्स्थ पॉइंट, इस दुनिया में पहले बहुत अपॉर्चुनिटीज़ थी, लेकिन अब कंपटीशन इतनी बढ़ गई है कि अब अपॉर्चुनिटीज़ की बहुत ही कमी है। ऐसी बहुत सी बिलीफ्स उस बच्चे के सबकॉन्शियस माइंड में होती है और आते रहती है, और वो जैसे जैसे ग्रो होता है वैसे वैसे ये सारी बिलीफ्स आती है उसके पापा, मम्मी, दादा दादी, चाचा चाची, मामा मामी, पड़ोस वाले, टीचर्स, रिलेटिव, एटसेट्रा एटसेट्रा, इन सब के कहने से, घर के डिस्कशन से, क्योंकि उनका वैसे एक्सपीरियंस होता है या उनके, उनके भी सबकॉन्शियस माइंड में किसी ने हैमर की होती है। सो, हमारे घर के लोग, नेबर्स, रिलेटिव्स, प्राइवेट ट्यूशन के टीचर्स, स्पोर्ट्स क्लब के टीचर्स, कोचेस, इनके सबके एक्सपीरियंसेस और इनके कहने से बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में ये सब हैमर होता है। फॉर एग्जांपल, अभी आप ये ड्राइंग देख रहे हैं, उसमें आ, सिर के दो पार्ट है, तो ऊपर का जो है वो है कॉन्शियस माइंड और जो नीचे का है वो सबकॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड में होता है उसके थॉट्स, उसके जो विचार, वो जो सोचता है वो, और सबकॉन्शियस माइंड में होते हैं उसके इमोशन जो रिपीटेशन से, हैमरिंग से वो बन जाते हैं। सो, अब शुरू हो गया झगड़ा कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड में। पॉइंट नंबर 26, सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड के झगड़े में कौन जीतता है और क्यों जीतता है?
हमारे पूरे माइंड में 95% होता है सबकॉन्शियस माइंड और सिर्फ 5% होता है हमारा कॉन्शियस माइंड। अब इस झगड़े में कौन जीतने वाला है? ऑफ कोर्स 95% वाला सबकॉन्शियस माइंड। हमारा माइंड ही हमारी फिजिकल बॉडी को कंट्रोल और गाइड भी करता है। और अब इस केस में हमारे सबकॉन्शियस माइंड में पैसे के बारे में इतने निगेटिव बिलीफ्स और निगेटिव इमोशंस है कि जो हमारे फिजिकल बॉडी को एक्शंस लेने के लिए मना करते हैं। फिजिकल बॉडी को जो सबकॉन्शियस माइंड के जो इमोशंस है, फीलिंग्स है, जो निगेटिव है कि पैसा नहीं आ सकता है, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, आ, मैं इतना टैलेंटेड नहीं हूँ, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो ये निगेटिव इमोशंस बचपन से लेके वो 21-22 तक होता है, तब तक वो जो निगेटिव इमोशंस उसकी फिजिकल बॉडी को एक्शंस लेने नहीं देते हैं। सो लोग गोल्स को सेट करते हैं और 4 या 5 दिन एक्शंस भी लेते हैं और बाद में उनके बॉडी में निगेटिव इमोशंस का इम्पैक्ट शुरू होते दिखता है और वो सबकॉन्शियस माइंड के निगेटिव थॉट्स को उकसाते हैं, जैसे कि ये पॉसिबल नहीं है, अपॉर्चुनिटीज़ कम है, मैं इतनी मेहनत नहीं कर सकता हूँ। और फिर, और फिर दिमाग नए नए एक्सक्यूजेस को ढूंढना शुरू कर देता है। अंत में सबकॉन्शियस माइंड ही जीतता है क्योंकि वो 95% ताकत वाला है। फिर उसके बाद 1 करोड़ रुपए कमाने का गोल कम हो जाता है और वो महीने में कुछ हज़ारों रुपए कमाने के गोल पर आ जाता है। फिर कॉन्शियस माइंड 40,000, 50,000, 60,000 रुपए हर कमाने के गोल को डिसाइड करता है, एक्सेप्ट करता है और उसके बाद सबकॉन्शियस माइंड को वो गोल बराबर लगने लगता है और खुशी के इमोशंस, रिलैक्सिंग के इमोशंस सबकॉन्शियस माइंड से निर्माण होते हैं, जिन्हें हमारी बॉडी भी एक्सेप्ट करती है। सबकॉन्शियस माइंड से कॉन्शियस माइंड भी एक्सेप्ट करता है, बॉडी भी एक्सेप्ट करती है। हमारी बिलीफ ये कहती है कि मैं 40,000 या 50,000 इजीली कमा सकता हूँ और ये मेरे लिए अब पॉसिबल है, लेकिन करोड़ों रुपए कमाना इम्पॉसिबल है, क्योंकि I believe कि मैं एक एवरेज पर्सन हूँ, क्योंकि I believe कि मैं इतना हार्डवर्क नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि I believe कि मैं इतना टैलेंटेड नहीं हूँ, I believe कि अब इतनी अपॉर्चुनिटीज़ मार्केट में नहीं है, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। हम जब कॉन्शियस स्टेट में होते हैं तो चल फिर सकते हैं, लेकिन अनकॉन्शियस स्टेट में हमारी बॉडी कुछ भी एक्शंस नहीं ले सकती है।
जब भी हमारे कॉन्शियस माइंड को ये समझता है कि हमारे गोल्स बड़े हैं तो वो गिव अप कर देता है और बॉडी को एक्शंस लेने के लिए बंद कर देता है या मना कर देता है। अब हम देखने वाले हैं कि हमारी पर्सनालिटी क्या होती है। हमारे गोल्स बड़े हैं तो वो गिव अप कर देता है और बॉडी को एक्शंस लेने के लिए बंद करने को कहता है, क्योंकि हमारी पर्सनालिटी वैसे बनी हुई होती है। पॉइंट नंबर 27, अब हम देखने वाले हैं कि हमारी पर्सनालिटी क्या होती है। पर्सनालिटी का मतलब यह है कि रियलिटी में आप अंदर से कैसे हो। रियलिटी में हर एक इंसान में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल होता है, बहुत कुछ अचीव करने का। वो सोच भी नहीं सकता है उतना उतना ज़्यादा वो अचीव कर सकता है। क्योंकि अगर हम किर्लोस्कर या बिरला फैमिली के घरों में पले बड़े होते तो क्या हमारे आज की अचीवमेंट्स कुछ और होती थी? क्या हम आज अभी से ज़्यादा Successful होते थे? लेकिन हमारे बचपन से, हमारे आउटर वर्ल्ड से जो फाइनेंसेस या मनी के बारे में या पैसे के बारे में जो निगेटिव बिलीफ्स आउटर वर्ल्ड से आए हैं, तो अब हमारी पर्सनालिटी वैसे बन गई है। मतलब अब हमारी पर्सनालिटी ऐसे बन गई है कि मैं एक साल में एक करोड़ रुपया कभी भी नहीं कमा सकता हूँ। मैं हर महीना फोर्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड या मैक्सिमम सिक्सटी थाउजेंड ही कमा सकता हूँ। पॉइंट नंबर 28, आप दो तरीके से अपने माइंड का प्रोग्रामिंग बदल सकते हो। फर्स्ट, आप कॉन्शियसली सोचकर लोअर गोल ले सकते हो जो आपके सबकॉन्शियस माइंड से इजीली अलाइन हो सके, जो आपके सबकॉन्शियस माइंड को इजीली हजम हो सके, और फिर आप उन्हें अचीव कर सकते हो या आपको लगता है आप उसके पीछे पड़ सकते हो, लेकिन इससे आप अपनी मर्यादाओं को तोड़ नहीं सकते हो। आप बड़े सपनों को कभी भी चेज नहीं कर सकते हो और ज़िंदगी में आप एक मीडियोकर लाइफ, एक एवरेज लाइफ जी जीना शुरू करोगे, आप रीच कभी भी बन नहीं पाओगे। एंड सेकेंड, आपके पास और एक तरीका है, वो ये है, आप आपके बड़े गोल्स को वैसे ही रखो कि मुझे एक साल में एक करोड़ रुपया कमाना ही है। फॉर एग्जाम्पल कि मुझे स्कूल में टॉपर बनना है या मुझे इतनी इतनी वेल्थ बनानी है, और आप अपने सबकॉन्शियस माइंड के निगेटिव बिलीफ्स को पॉजिटिव बिलीफ से हैमर और रिपीटेशन टेक्निक से बदलने वाले हो। आप अपने सबकॉन्शियस माइंड के प्रोग्रामिंग को बदलने वाले हो। मतलब हमें मर्यादा डालने वाले जो बिलीफ्स है, उनको हम एम्पावरिंग बिलीफ से बदलने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका ओल्ड बिलीफ ये है कि पैसा कमाना डिफिकल्ट है, तो आप इमोशन के साथ ये बोलोगे कि पैसा कमाना बहुत इजी है, तो उसमें इमोशन भी जाने चाहिए और ये बिलीफ आप रिपीटेडली आपके सबकॉन्शियस माइंड पर हैमर करो। आप एक निगेटिव बिलीफ ये भी हो सकता है, इस दुनिया में अब अपॉर्चुनिटीज़ कम है, तो आप इमोशन से ये बोलो कि इस दुनिया में आज अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है और ये दुनिया अपॉर्चुनिटीज़ से भरी पड़ी हुई है। सो उसमें इमोशन जाना चाहिए और इस बिलीफ को आप रिपीटेडली रिपीटेडली आपके सबकॉन्शियस माइंड पर हैमर करते रहो। थर्ड, मैं एक एवरेज पर्सन हूँ और मुझ में उतना पोटेंशियल नहीं है, ये निगेटिव बिलीफ है। आप पॉजिटिव बिलीफ से आप रिप्लेस करो, मैं एक अमर्याद पोटेंशियल वाला इंसान हूँ और मैं मेरी लाइफ में बड़े-बड़े गोल्स को इजीली अचीव कर सकता हूँ। पॉइंट नंबर 29, गोल्स को सेट करने के बाद हमारे बच्चों की दो फाइट्स किससे होती है? गोल्स को सेट करने के बाद हमारी फर्स्ट फाइट हमारे इनर वर्ल्ड से है, मतलब हमारे पुराने निगेटिव बिलीफ से है, और उसके बाद गोल्स को अचीव करते समय आने वाले प्रॉब्लम्स और ऑब्स्टेकल्स से जो कि आउटर वर्ल्ड में है। पॉइंट नंबर 30, सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड के झगड़े को कैसे मिटाकर हम अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। एक बार अगर अंदर से बदलाव शुरू हुआ तो आउटसाइड वर्ल्ड में भी चेंजेस होने शुरू होते हैं। आप जब बिगर गोल्स को सेट करते हो और आप बिलीफ्स के या बिलीफ्स के अनुसार उसे अलाइन करते हो, तो हमारी बॉडी जो एक्शंस लेने वाली है तो उसे कॉन्फिडेंट लगता है, कॉन्फिडेंट फील होता है। वो बॉडी खुद को पावरफुल समझती है कि वो इजीली बड़े गोल्स को अचीव कर सकती है और उसके लिए हमारी बॉडी मेहनत लेने के लिए तैयार होने वाली है। ये सबकॉन्शियस माइंड बॉडी को बोलता है और बॉडी भी, बॉडी के मसल्स भी काम करने के लिए तैयार होते हैं। अब गोल्स हमारी बॉडी और माइंड को अपने ओर आकर्षित करते हैं। सो जो गोल्स होते हैं वो गोल्स अपने बॉडी को और माइंड को गोल्स के ओर आकर्षित होते हैं, गोल्स हमारे ओर आकर्षित होते हैं, क्योंकि अब माइंड और बॉडी का अलाइनमेंट बराबर से हुआ है। अब 95% माइंड में पॉजिटिव बिलीफ्स है, जो पॉजिटिव गोल्स को पाने के लिए बॉडी में हार्डवर्क करने वाले केमिकल्स को रिलीज करते हैं, जिससे हमारी बॉडी एक हाई कॉन्शियस स्टेट में और हाई अलर्ट स्टेट में काम करती है। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, क्या आपने इस वीडियो को देखने से पहले और अब आपके ब्रेन में ऑलरेडी एक नया प्रोग्रामिंग होने के लिए शुरुआत हुई है, एक नए न्यूरो कनेक्शंस जोड़ने शुरू हुए हैं, एक नया प्रोग्राम आपके सबकॉन्शियस माइंड में इंस्टॉल होने लगा है, एक नई वायरिंग अंदर शुरू हुई है जो आपको बड़े गोल्स को अचीव करने के लिए मदद करने वाली है। पॉइंट नंबर 31, अब सवाल ये आता है कि आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में कैसे नए बिलीफ्स को इंस्टॉल करने वाले हो। सो फर्स्ट, पहले ये तय करना होगा हमारे अंदर, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में कुछ निगेटिव बिलीफ्स है, तो अपने खुद के निगेटिव बिलीफ्स को कैसे ढूंढे। सो, अगर हमें हमारे निगेटिव बिलीफ्स को ढूंढना है और उन्हें पॉजिटिव बिलीफ से रिप्लेस करना है तो पहले ये तो समझ में आना चाहिए कि हमें या हमारे सबकॉन्शियस माइंड में कौन-कौन से निगेटिव बिलीफ्स है। तो आप एक बड़ा गोल लिखो और खुद से पूछो कि मैं ये, मैं इस गोल को अचीव क्यों नहीं कर सकता हूँ। तो आपके पास अब जवाब आएंगे, क्योंकि आपके पास जवाबों की एक लिस्ट मिल जाएगी। जैसे कि फर्स्ट, मुझ में एबिलिटी नहीं है। सेकंड, मुझे ये डिफ़िकल्ट लग रहा है। थर्ड, अब इस दुनिया में अपॉर्चुनिटीज़ नहीं बची है। ऐसे सभी रीजंस आपको जो एक्चुअली आपने इस सोसाइटी से उठाए थे, जो आपने अपने माइंड में स्टोर किए हुए हैं, और जो सभी बिलीफ्स आपके लिए है गेम स्टॉपर। एक बार आपको समझ में आ गया कि ऐसे कौन-कौन से बिलीफ्स हैं जो आपको आगे जाने नहीं देंगे, आगे जाने से रोक रहे हैं, तो आपको उन बिलीफ्स को पॉजिटिव बिलीफ से रिप्लेस करना होगा। पॉइंट नंबर 32, सबकॉन्शियस माइंड किससे बना है? सबकॉन्शियस माइंड रिपीटेशन और हैमरिंग से बना है, और ये हैबिट्स और इमोशंस का भी माइंड है। मैं आपको यहाँ पर एक एग्जाम्पल देता हूँ। आपका साइकिल चलाने का पहला दिन कैसा था? आप बैलेंस करते थे, आप पैडल मारते थे, आप हैंडल पकड़ते थे, सामने देखते थे, नीचे देखते थे, आपको बैलेंस करने के लिए डिफ़िकल्ट होता था। मतलब इन सभी को मैनेज करना आपके लिए पहले दिन डिफ़िकल्ट था, फिर सेकेंड दिन, फिर थर्ड डे, फिर फोर्थ डे, और आप एक्सपर्ट हो जाते हो, और फिर बाद में आप दोनों हाथ छोड़कर भी साइकिल चलाते हो। सो ये दिखाता है कि आप कितने एक्सपर्ट हो। अब आप without pressure, without tension cycle को इजीली चलाते हो। इसमें एग्जैक्टली क्या होता है?
आप साइकिल चलाने की प्रोसेस को रिपीट करते हो और वो आपके सबकॉन्शियस माइंड का रिपीटेशन से एक पार्ट बन गया है और वो हो जाती है आपकी मसल मेमोरी। सबकॉन्शियस माइंड ये रिपीटेशन से बनता है और फिर बाद में ये हैबिचुअल बन जाता है, जो अपने आप, ये एक अपने आप होने वाली प्रोसेस है। पॉइंट नंबर 33, पुराने निगेटिव बिलीफ्स को पॉजिटिव बिलीफ से बदलने के लिए क्या करना होगा? सो, आपको अगर आपके बिलीफ्स बदलने हैं तो आपको रिपीटेशन का सहारा लेना होगा। आपका पुराना बिलीफ अगर ये है कि मैं एक एवरेज पर्सन हूँ और मुझ में पोटेंशियल नहीं है, तो मैं अब ये कहूँगा कि मुझ में अनलिमिटेड पोटेंशियल है और अब मैं एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान बन गया हूँ। आप जब इस नए बिलीफ को हर रोज हजारों इमोशंस को उसके अंदर डाल के एवरी डे बिग एनर्जी, अगर ये जब भी आप एक बड़ी एनर्जी से और उसमें बहुत से इमोशंस को डालकर, एंथुजियास्टिक के इमोशंस को डालकर रिपीट करोगे तो आपको शुरुआत के कुछ दिनों में थोड़ा डिस्कम्फर्ट लगेगा, लेकिन बाद में आप उस पर बिलीव करोगे, क्योंकि अब आप साइंस जान गए हैं कि सबकॉन्शियस माइंड को कैसे प्रोग्रामिंग किया जाता है। पॉइंट नंबर 34, आपका सवाल ये होगा कि कितनी बार आपको इस नए बिलीफ्स को रिपीट करना है। तो मेरा ये जवाब है कि आपको पहले 3 महीनों में, मतलब 90 दिनों में हर रोज़ कम से कम 100 बार तो इस बिलीफ को रिपीट करना होगा, क्योंकि अगर लास्ट 21 सालों में आपने उन सारे निगेटिव बिलीफ्स को पकड़ कर रखा है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में बंद करके रखा है, तो अब आपको उसे तोड़ने के लिए उतना ज़्यादा हैमर करना होगा। पॉइंट नंबर 35, नए बिलीफ्स को आपके सबकॉन्शियस माइंड में कब इंस्टॉल करना होगा और सबकॉन्शियस माइंड और कॉन्शियस माइंड का झगड़ा कब खत्म होता है। साइंस ये कहता है कि जब आप बेड पर सोने के लिए जाते हो तो अगर आप सोने के पहले उस बिलीफ को रिपीट करोगे, रिपीट करोगे, रिपीट करोगे तो आप उस ही विचार के साथ सो जाते हो, तो आप में आने वाला बदलाव ज़्यादा फास्ट होता है।
सोते समय आपके कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड में, ये कॉन्शियस माइंड है, ये सबकॉन्शियस माइंड है, इसमें जो एक ऑब्स्टेकल है वो टूटने लगेगा। नींद में जाने की अवस्था एक हिप्नोसिस की अवस्था होती है। आप रात को नींद में जाने से पहले रिपीट करो कि मुझमें इन्फिनाइट पोटेंशियल है, मैं कुछ भी अचीव कर सकता हूं। अब आपका कॉन्शियस माइंड, आपका सबकॉन्शियस माइंड और आपकी बॉडी, इन सब का अलाइनमेंट होना शुरू हुआ है। फिर आपको आपकी अलग-अलग एनर्जी दिखेगी, आपके इमोशंस पॉजिटिव हो जाएंगे, फिर आपकी बॉडी और आपका कॉन्शियस माइंड रियल एफर्ट देने शुरू करेंगे और आपकी बॉडी ना ही काम करते समय थकेगी। हमारे ब्रेन के अंदर इतने छोटे-छोटे कनेक्शंस हो जाते हैं जो हम देख भी नहीं सकते हैं, लेकिन जब आपके बिलीफ्स रिपीटेशन से बदलने लगेंगे तो आप बाद में फील करने लगोगे कि आपके ब्रेन के अंदर की वायरिंग, आपके ब्रेन के अंदर की जो वायरिंग है उसके कनेक्शन जो थे वो अब बदल रहे हैं। अब आपके कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड में जो पहले झगड़ा होता था वो अब बचेगा ही नहीं। पॉइंट नंबर 36, जब भी आप बड़े गोल्स को सेट करते हो तो पहले आपको क्या करना ज़रूरी है, तो आप आपके सबकॉन्शियस माइंड में इंस्टॉल हुए बिलीफ्स को चेक करो, जैसे कि क्या ये गोल मेरे लिए पॉसिबल है या डिफिकल्ट है। आप जब गोल को देखोगे तो आप कैसा फील कर रहे हो, तब आपको आपका सबकॉन्शियस माइंड दिखाएगा कि ऐसे कौन-कौन से बिलीफ्स है जो आपको पीछे खींच रहे हैं। जब आप गोल्स अचीव न होने के रीजंस लिखोगे तब आपको आपका सबकॉन्शियस माइंड दिखाएगा कि बचपन से आपके सबकॉन्शियस माइंड में डेवलप हुए ऐसे कौन-कौन से बिलीफ्स हैं जो आपको पीछे खींच रहे हैं और आपको याद भी नहीं है कि वो कब आप पर हैमर हुए थे। आपको अगर एक ऊपर के लेवल पर जाना है, आपको क्वांटम लीप लेनी है, आपको यहाँ से यहाँ पे जाना है, तो आपको आपका एक नया वर्जन, खुद का नया वर्जन आपको बनाना होगा। मतलब आपको नए बिलीफ्स का एक पावरफुल सेट आपके सबकॉन्शियस माइंड में इंस्टॉल करना होगा। आपको अगर बाहर के एक पहाड़ को हिलाना है तो आपको पहले आपके अंदर के पहाड़ को हिलाना होगा।
उससे आपकी विल पावर स्ट्रांग हो जाएगी, उसके, उससे आपकी विल पावर बढ़ेगी। पॉइंट नंबर 37, गोल्स को अचीव करने के लिए पहले क्या करना होगा? बहुत से लोग गोल सेटिंग के शुरुआत में ही गेम हार जाते हैं। कई लोग पहले 4 या 5 दिनों में हार जाते हैं, लेकिन अगर आपको गोल को अचीव करना ही है तो पहले आप अपने बिलीफ्स को स्ट्रांग करो, जिससे आप अंदर की लड़ाई पहले ही जीत चुके होते हैं। आज हम ऐसे युग में हैं जहां बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ है और आप कुछ भी इजीली अचीव कर सकते हो। आप ये सोचो कि पिछले 500 सालों में जितनी अपॉर्चुनिटीज़ हमारे लिए अवेलेबल नहीं थी, उससे ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हमारे लिए अवेलेबल है। लोग जन्म से ग्रेट नहीं होते हैं, वो यही ग्रेट होने की प्रोसेस को फॉलो करके ग्रेट होते हैं। वो पहले अंदर से ग्रेट होते हैं और फिर बाद में बाहर ग्रेटनेस को अचीव करते हैं। पॉइंट नंबर 38, बच्चों के दिमाग में बिलीफ्स का सॉफ्टवेयर, नया सॉफ्टवेयर कैसे इंस्टॉल करें। इस वीडियो से हमने ये तो सीखा है कि खुद के पुराने निगेटिव बिलीफ्स को कैसे नए पॉजिटिव बिलीफ से रिप्लेस करें, लेकिन हमारे बच्चों में नए कौन-कौन से बिलीफ्स को इंस्टॉल करना है, पुराने बिलीफ्स को कैसे निकालना है, ये एक इजी प्रोसेस नहीं है, क्योंकि खुद के बिलीफ्स को बदलना, खुद रिपीटेशन करना, खुद बोलना, खुद उस, उसमें इमोशंस डालना, खुद इमोशनली ये बोलना कि मैं ये कर सकता हूँ, आई कैन अचीव एवरीथिंग, ये सब इजी है। लेकिन दूसरे के माइंड में घुसकर उसे कैसे हैमरिंग से बदलना चाहिए, ये अलग ही प्रोसेस है। हमारे आइडियल पेरेंटिंग के कोर्स में हमने सैकड़ों बिलीफ्स के बारे में बोला है और इंस्टॉल करने की जो प्रोसेस होती है उस प्रोसेस के बारे में बोला है। सो बिलीफ्स क्या होने चाहिए, आपके बच्चों के थॉट्स क्या होने चाहिए और वो आपके बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में कैसे इंस्टॉल करना है, उसकी प्रोसेस क्या है। तो वो सबकॉन्शियस माइंड आपके बच्चे के कॉन्शियस माइंड से और बॉडी से अलाइन करेगा और आपका बच्चा उसकी लाइफ में हैप्पी बनेगा, Successful बनेगा और हर रोज़ हेल्दी रहने के लिए सोचेगा, उसके लिए काम करेगा। सो, आपको आपके बच्चे के सबकॉन्शियस माइंड में इंस्टॉल करने के लिए हमारे आइडियल पेरेंटिंग के 100 चैप्टर्स काम आएंगे।
आप अपने बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में बिलीफ्स के बीज को मजबूत करो तो आपके बच्चों को बाहर के सक्सेस के फ्रूट्स खाने के लिए डेफिनेटली मिलने वाले हैं। आज के बाद आपके लाइफ में मिरेकल्स होने चाहिए, ये मेरी सबसे बड़ी विश है। आज के बाद आप अपने लाइफ में बड़े-बड़े गोल्स को डिसाइड करो और इस प्रोसेस को फॉलो करके बड़े गोल्स को अचीव करो। आप इस वीडियो को उन लोगों को देखने के लिए कंपलसरी करो जिनकी अचीवमेंट से आपको खुशी मिलने वाली है। आज के आज ही The Corporate Coach इस ऐप को आप इंस्टॉल करो और Ideal Parenting के कोर्स की शुरुआत करो और अपने बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में हर वक्त Successful होने का, हर वक्त Happy रहने के लिए और हर रोज़ हेल्दी रहने के लिए एक जो सॉफ्टवेयर बनने वाला है उसे इंस्टॉल करने में उसकी मदद करो।
Successful पेरेंट्स की जिम्मेदारी हमेशा अपने बच्चों को खुश करने की नहीं है, बल्कि कठिन निर्णय लेने की है जो आने वाले समय में बच्चों को Successful बनाए। पेरेंट्स को अपने बच्चों के सफल भविष्य के लिए दूसरे से ज्ञान लेने में हिचकिचाने नहीं चाहिए। भले ही आखिरी निर्णय पेरेंट्स का होता है, ज्ञान लेने से कई रास्ते खुल जाते हैं, क्योंकि एक पुस्तक या एक ट्रेनिंग कोर्स आपके पाँच साल बचाता है। कामयाब पेरेंट्स कामयाब बच्चों को बनाते हैं और फिर वो कामयाब बच्चे ये बखूबी जानते हैं कि अगर कोई चीज़ आसान नहीं है तो उस पर अधिक मेहनत करनी होगी, अधिक जानकारी प्राप्त करनी होगी और एक नई स्ट्रैटेजी आजमा कर काम करना होगा। बच्चों को सफल बनाने के लिए उन्हें ये बताना ज़रूरी है कि चीज़ें समय के साथ अचीव होती है, पर उनका फ़र्ज़ है कि वो लगातार कोशिश करते रहे। ग्रोथ माइंडसेट इस जीवन में हर चीज़ का आधार है। ये एक ऐसी लाइफ स्किल है जो हमें अपने आप में और अपने बच्चों में ज़रूर डेवलप करनी चाहिए।
पॉइंट नंबर 39, आप इस कोर्स से क्या सीखने वाले हो, मतलब आपको इस कोर्स से कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। सो फर्स्ट ये है कि पेरेंट्स के टाइप्स क्या होते हैं, किस तरह के पेरेंट्स होते हैं वर्सेस Ideal Parents क्या होते हैं। सो आपको ये समझ में आएगा कि आप किस प्रकार के पेरेंट्स हो और Ideal Parents कैसे होते हैं और आपको अगर आइडियल होना है तो आपको क्या करना होगा। सेकेंड, Ideal Parenting किसके लिए होते हैं? So age group, so 0 to 5 years, Six to ten years, eleven to fifteen years और sixteen to twenty one years. So ये जो ग्रुप होते हैं, इन ग्रुप के लिए पेरेंटिंग अलग-अलग होती है। तो आप इस कोर्स से सीखोगे कि इन ग्रुप के लिए आइडियल पेरेंटिंग, आदर्श पेरेंटिंग कैसी होनी चाहिए। थर्ड, खुद का और बच्चों का माइंड प्रोग्रामिंग कैसे करें, और अगर गलत बना है, अगर माइंड प्रोग्रामिंग गलत बना है या सबकॉन्शियस माइंड में कुछ गलत बिलीफ्स बने हैं तो उसे कैसे बदले। फोर्थ पॉइंट, बच्चों को मोटिवेट कैसे करें। सो बच्चों को मोटिवेट करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी। पॉइंट नंबर फाइव, पेरेंटिंग के चक्कर में खुद की लाइफ जीना एज अ पेरेंट्स आप ना छोड़े, तो उसके बारे में आप सीखने वाले हो। पॉइंट नंबर सिक्स, घर का माहौल कैसे होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि घर का एनवायरनमेंट कैसे होना चाहिए। पॉइंट नंबर सेवन, बच्चों का सोशल मीडिया और स्क्रीन से बचाव कैसे करें। पॉइंट नंबर एट, बच्चों में वैल्यूज़, मॉरल्स, एथिक्स, मैनर्स, इन सब को बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में कैसे डेवलप करें और ये सब हमारे बच्चों की आदत होने के लिए हमें क्या करना चाहिए। पॉइंट नंबर नाइन, बच्चों को सेल्फ डिसिप्लिन कैसे करें। पॉइंट नंबर टेन, बच्चों को छूट कहाँ और मर्यादा कहाँ दे। पॉइंट नंबर इलेवन, बच्चों में यूनिटी कैसे करें। अगर आपके घर में एक से ज़्यादा बच्चे हैं तो उनमें यूनिटी लाइफ लॉन्ग के लिए उनमें यूनिटी बनी रहने के लिए आपको क्या करना है। पॉइंट नंबर ट्वेल्व, बच्चों को मैच्योर कैसे करें। बच्चे खुद डिसीजन ले लें तो वो खुद से डिसीजन कब लेंगे, उसके लिए आपको क्या करना है। बच्चों को सेल्फ इंडिपेंडेंट कैसे करें, ये सीखने वाले हैं। पॉइंट नंबर थर्टीन, बच्चों को एडवाइस कब दे और बच्चों को एडवाइस कब ना दे। पॉइंट नंबर फोर्टीन, बच्चों की सोच को कैसी दिशा दे। सो हमें बच्चों की सोच को डायरेक्शन देनी है तो वो कैसे होनी चाहिए। पॉइंट नंबर फिफ्टीन, बच्चों के यूनिक एबिलिटी को ढूंढे। हर बच्चे में कुछ ना कुछ यूनिक होता है तो उसे हम ढूंढेंगे और उसमें अगर उसका करियर करना है तो उसके लिए हमारी स्ट्रेटेजी क्या होगी, उसके लिए हमारा एक्शन प्लान क्या होगा, ये हम इसमें सीखने वाले हैं। पॉइंट नंबर सिक्सटीन, बच्चों से एक्सपेक्टेशन कैसे कम्युनिकेट करें। मतलब आप जो आपके बच्चों से एक्सपेक्ट करते हो तो वो उनसे कैसे कहे। सो, यहाँ पे मैंने सिर्फ सिक्सटीन चैप्टर्स ही एक्सप्लेन किए हैं, उनके बारे में बोला है अभी आपको।
ऐसे हमारे पास सब मिलकर 100 चैप्टर्स के ट्रेनिंग वीडियोस है और आप ये भी सीखोगे कि क्यों सिक्स कारणों की वजह से इस दुनिया में 5% लोग Successful होते हैं। पॉइंट नंबर 40, आपके बच्चे बड़े होकर Successful लाइफ या मीडियोकर लाइफ मतलब एवरेज लाइफ जीने के कारण कौन-कौन से हैं। सो, यहाँ पे हम एक चार्ट देखने वाले हैं। उस चार्ट में यह दिया है कि 5% लोग केवल इस दुनिया में Successful, रिच है, Happy है, हेल्दी है और 95% लोग इस दुनिया में मीडियोकर मतलब एवरेज लाइफ जी रहे हैं। तो उसके लिए छह रीजंस कौन से हैं? तो पॉइंट नंबर वन बिलीफ्स मतलब विश्वास। पॉइंट नंबर टू सोच मतलब थिंकिंग। पॉइंट नंबर थ्री एटीट्यूड मतलब दृष्टिकोण। पॉइंट नंबर फोर नेचर मतलब स्वभाव, आपका स्वभाव या आपके पर्सनल ट्रेट्स। इसका मतलब यह है कि आपकी व्यक्तिगत खासियतें कौन-कौन सी है, आप में कौन-कौन से गुण है, आपका स्वभाव कैसा है, आपकी व्यक्तिगत खासियतें कौन-कौन सी है। पॉइंट नंबर फाइव बिहेवियर मतलब वर्तन। पॉइंट नंबर सिक्स हैबिट्स मतलब आपकी आदतें। सो, इस कोर्स में मुख्यतः हम छह पॉइंट्स देखने वाले हैं, छह रीजंस देखने वाले हैं जिनकी वजह से लोग उनके लाइफ में Successful होते हैं या फेल्योर होते हैं। तो ये छह कारण, उसमें फर्स्ट है बिलीफ। तो आपको ये समझ में आएगा कि बिलीफ से आप आपके बच्चों के दिमाग में, आपके बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में बिलीफ्स कैसे डालने वाले हो। तो यहाँ पे बिलीफ से आप पांच पॉइंट सीखने वाले हो। फर्स्ट ये है कि किसी भी इंसान की बिलीफ्स मतलब विश्वास कैसे बनते हैं। कोई भी बच्चा जब जन्म लेता है तो आठ से दस साल तक वो होता है, फिर पंद्रह, बीस, इक्कीस तक, तो उसके बिलीफ्स कैसे बनते हैं, तो बिलीफ्स बनने की प्रोसेस क्या होती है। सेकंड, बिलीफ्स के बारे में आप सीखोगे कि Successful लोगों के बिलीफ्स बनने की प्रोसेस कैसी होती है और अपने लाइफ को जीने के लिए उनके बिलीफ्स क्या होते हैं। सो Successful लोगों के बिलीफ्स क्या होते हैं। पॉइंट नंबर थ्री विजन, आपके बच्चों के बिलीफ्स कैसे होने चाहिए। तो आपको, आप ढूंढोगे, आपको समझ में आएगा कि इस कोर्स को करने के बाद आपको समझ में आएगा कि आपके बच्चे के सबकॉन्शियस माइंड में कौन-कौन से बिलीफ्स आपको डेवलप करने हैं, डालने हैं, इंस्टॉल करने हैं, उसके सॉफ्टवेयर में, ब्रेन के सॉफ्टवेयर में कौन से बिलीफ्स डालने हैं। Point number four that is purpose. Purpose का मतलब यह है कि आपको वो बिलीफ्स उसके सबकॉन्शियस माइंड में क्यों डालने हैं, और अगर आप डालते हो और वो उन्हें आप डेवलप करते हो तो उसके बाद आपको और आपके बच्चे को क्या फ़ायदा होने वाला है। सो, अगर आपके बच्चों को बच्चों के दिमाग में आपने डिसाइड किए हुए बिलीफ्स अगर बन गए तो आपको और उससे क्या फ़ायदा होने वाला है। Point number five that is strategies. Strategies का मतलब ये है कि आपने डिसाइड किए हुए बिलीफ्स उसमें डेवलप करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी मतलब आपका एक्शन प्लान कैसे होना चाहिए। हम आपको इस कोर्स में समझाने वाले हैं कि आपका एक्शन प्लान कैसे होना चाहिए जिससे आप बेस्ट टू बेस्ट बिलीफ्स उसके सबकॉन्शियस माइंड में इंस्टॉल करने वाले हो। फिर सेकंड पॉइंट इज सोच। सोच मतलब थिंकिंग। सोच थिंकिंग में भी पांच पॉइंट्स है। फर्स्ट पॉइंट ये है कि किसी भी इंसान की सोच कैसे बनती है। सो, जब भी बच्चे जन्म लेते हैं फिर उनकी सोच बनने लगती है, तो वो सोच किसी भी इंसान की सोच कैसे बनती है। देन सेकेंड बिलीफ, Successful लोगों के सोचने की प्रोसेस कैसे होती है, Successful लोग कैसे सोचते हैं। फिर आप इस कोर्स में सीखोगे कि आपके बच्चे की, कि आपके बच्चों को अगर Successful होना है उनके लाइफ में तो उनकी सोचने की प्रोसेस कैसी होनी चाहिए, ऑफ कोर्स Successful लोगों जैसी, तो वो प्रोसेस कैसी होनी चाहिए। थर्ड विजन, आपके बच्चों की सोच कैसे होनी चाहिए इसके बारे में आप लिखने वाले हो हमारे इस कोर्स में। फोर्थ इज पर्पस. पर्पस मतलब क्यों आपके बच्चों की ऐसी सोच क्यों होनी चाहिए। सो, अगर आपके बच्चों की आपने डिसाइड की हुई सोच अगर बन गई तो आपको और उससे लाइफ में क्या बेनिफिट मिलने वाला है। And point number five is strategies. सोच और स्ट्रेटेजी, ये आपने डिसाइड की हुई सोच डेवलप करने के लिए सो आपने लिखा है कि हमारे बच्चों में ऐसी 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 सोच होनी चाहिए, उसने ऐसे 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 सोचना चाहिए। सो, आपने डिसाइड की हुई सोच डेवलप करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी मतलब आपका एक्शन प्लान कैसे होना चाहिए। सो, मैं यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देता हूँ सोच के बारे में। सो, क्या आपको ऐसा लगता है कि आपके बच्चों ने कभी भी लाइफ में कुछ बड़ा सोचना चाहिए? सेकंड, वो इमोशनली स्टेबल रहने की सोच उसमें डेवलप होनी चाहिए। थर्ड, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पार्टिसिपेट करने की सोच होनी चाहिए। फोर्थ, हेल्दी और फिट रहने की सोच लाइफ पूरी लाइफ भर उसकी होनी चाहिए ऑफ कोर्स। तो अब पॉइंट नंबर थ्री देखेंगे, दैट इज एटीट्यूड. एटीट्यूड का मतलब है दृष्टिकोण। सो उसमें फिर पांच पॉइंट आते हैं। सो फर्स्ट पॉइंट, किसी भी इंसान का दृष्टिकोण कैसे बनता है, तो क्यों बनता है वैसा, तो वो मतलब उसका एटीट्यूड वैसे क्यों बनता है। तो Successful एटीट्यूड भी हो सकता है या फेल्योर भी हो सकता है या पॉजिटिव एटीट्यूड हो सकता है या नेगेटिव एटीट्यूड हो सकता है। सो वो लोगों का एटीट्यूड कैसा बनता है।
एटीट्यूड बनने की प्रोसेस क्या होती है। Then second point is beliefs. Successful लोगों का दृष्टिकोण बनने की प्रोसेस कैसी होती है और उनका अपने लाइफ के प्रति दृष्टिकोण कैसे होता है। Successful लोग खुद की लाइफ को किस तरीके से देखते हैं, उनका नज़रिया क्या होता है। Point number three is vision. आपके बच्चों का दृष्टिकोण कैसे होना चाहिए। पॉइंट नंबर फोर पर्पस। अगर आपके बच्चों का आपने डिसाइड किया हुआ दृष्टिकोण अगर बन गया तो आपको और आपके बच्चों को उनके लाइफ में क्या फ़ायदा होने वाला है। And point number five is strategies. आपने डिसाइड किया हुआ दृष्टिकोण डेवलप करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी मतलब आपका एक्शन प्लान कैसे होना चाहिए, आप हमारे कोर्स में सीखने वाले हो। सो, मैं कुछ एग्जांपल देता हूँ एटीट्यूड के। So attitude is positive mental attitude, negative mental attitude हो सकता है, गो गेटर एटीट्यूड मीन्स कुछ भी उसको उसे टास्क दिया तो एटीट्यूड ऐसा है कि गो गेटर एटीट्यूड, पाकर ही रहूंगा, that is go getter attitude. Point number four winning attitude. Point number five never giving up attitude. Point number six hard working attitude. Point number seven how to face any problem and how to find opportunities in any problem is also an attitude. इसका मतलब क्या है कि प्रॉब्लम को कैसे फेस करेंगे और हर प्रॉब्लम में हम अपॉर्चुनिटीज ढूंढेंगे। तो ये एक एटीट्यूड अपने बच्चों में डेवलप करने के लिए क्या कर सकते हैं, इस टॉपिक के ऊपर हमारे पास एक चैप्टर है और उस चैप्टर का वीडियो है जिससे आपको समझ में आएगा कि ऐसा क्या करने से आपके बच्चे किसी भी प्रॉब्लम को एक अपॉर्चुनिटी करके देखेंगे और उससे बेनिफिट्स पाने की आ, कोशिश करेंगे, उस पे उसके ऊपर काम करेंगे। And then point number four is nature, स्वभाव, पर्सनल ट्रेट्स, व्यक्तिगत खासियतें। सो फर्स्ट उसमें पांच पॉइंट्स है स्वभाव में, पर्सनल ट्रेट्स में, व्यक्तिगत खासियतों में। सो फर्स्ट पॉइंट, किसी भी इंसान का स्वभाव कैसे बनता है, तो स्वभाव बनने की प्रोसेस क्या होती है। पॉइंट नंबर टू, Successful लोग जो होते हैं उनके स्वभाव में ऐसी कौन-कौन सी विशेषताएं होती है, Successful लोगों के स्वभाव के ऐसे कौन-कौन से गुण होते हैं जिन गुणों की वजह से वो Successful उनके लाइफ में होते हैं। Point number three, that is vision. आपको आपके बच्चों में कौन सी स्वभाव विशेषताएं चाहिए। सो, आपको आपके बच्चों में ये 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 गुण चाहिए, तो वो कौन से गुण हैं, तो आप इस कोर्स में सीखोगे कि हमारे बच्चों में बढ़ते हुए ये गुण आने चाहिए। फिर उसके बाद पर्पस, अगर वो गुण वो स्वभाव आपके बच्चों का हो गया तो आपको और आपके बच्चों को क्या फ़ायदा होने वाला है।
और फिर लास्ट में स्ट्रेटेजी, बच्चों में डिसाइड किए हुए स्वभाव विशेषताएं डेवलप करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी मतलब आपका एक्शन प्लान कैसे होना चाहिए, आप इस कोर्स में सीखने वाले हो। फिर आ गया बिहेवियर, बिहेवियर मतलब वर्तन, उसमें फिर पांच पॉइंट है। किसी भी इंसान का वर्तन कैसे बनता है, उसका बिहेवियर कैसे बनता है, Successful लोगों का वर्तन मतलब बिहेवियर बनने की प्रोसेस कैसी होती है और उनका वर्तन कैसे होता है। पॉइंट नंबर थ्री, आपके बच्चों का वर्तन कैसे होना चाहिए, ये आपका हो गया vision. Point number four, that is purpose. अगर आपके बच्चों का आपने डिसाइड किया हुआ वर्तन मतलब बिहेवियर उनका बन गया तो आपको और उन्हें क्या फ़ायदा होने वाला है। और that is last point is strategies. आपने डिसाइड किया हुआ वर्तन मतलब बिहेवियर डेवलप करने के लिए आप किन स्ट्रेटेजीज को फॉलो करने वाले हो, आपका एक्शन प्लान कैसा होना चाहिए। सो आपके बच्चों में ये बिहेवियर आने के लिए आप क्या करने वाले हो और आपको क्या करना है, ये हम हमारे कोर्स में आपको सिखाने वाले हैं। And last point is habits मतलब आदतें। सो उसमें पांच पॉइंट्स फिर है। फर्स्ट इज किसी भी इंसान की आदतें कैसे बनती है। सो लोगों में आदतें फॉर्म कैसे होती है, पशु पक्षियों में भी आदतें होती है लेकिन वो कैसे होती है। सो आदतें फॉर्म कैसे होती है, that is first point. Second is beliefs. Successful लोगों की आदतें बनने की प्रोसेस कैसी होती है और वो कौन सी आदतों के साथ जीते हैं। सो Successful लोगों की कुछ आदतें होती है तो उनकी लिस्ट हम आपको देने वाले हैं, आप वो सीखने वाले हैं। फिर आपके बच्चों की आदतें कैसी होनी चाहिए ये आप डिसाइड कर सकते हो। अगर आपने डिसाइड किया कि आपके बच्चों को आपके बच्चों को ये ये करियर देना है तो वो करियर पाने के लिए उनकी अलग-अलग आदतें कौन सी होनी चाहिए उसकी आप लिस्ट इस कोर्स के दौरान बनाने वाले हो। Point number four, that is purpose. क्यों ये आदतों की लिस्ट है, क्या रीज़न है जिसकी वजह से आपको लगता है कि ये आदतें आपके बच्चों में जानी चाहिए। सो दैट इज पर्पस. और उसके बाद अगर आपके बच्चों की आपने डिसाइड की हुई आदतें अगर बन गई तो आपको और उससे क्या फ़ायदा होने वाला है। हमने पहले ही हमारे दो बच्चों की आदतें कैसी होनी चाहिए उसकी लिस्ट बनाई थी और हमने पिछले 10, 12, 13 सालों में वो आदतें उनमें जाने के लिए जो प्रोसेस फॉलो की थी या Successful पेरेंट्स जो प्रोसेस फॉलो करते हैं वो आपको इस कोर्स के दौरान समझ में आएगी। And that is point number five, आपने डिसाइड की हुई आदतें डेवलप करने के लिए, आपके बच्चों में डेवलप करने के लिए आपकी स्ट्रेटेजी और एक्शन प्लान कैसे होना चाहिए, इसके बारे में हम बोलने वाले हैं। तो मैं कुछ एग्जाम्पल देता हूँ कि कौन-कौन सी हैबिट्स अच्छी है जो आपके बच्चों में आनी चाहिए। दैट इज़ फर्स्ट, ज़िंदगी भर नॉलेज और स्किल्स बढ़ाने की हैबिट्स। सेकंड, हर रोज एक्सरसाइज करने की हैबिट। थर्ड, किसी भी परिस्थिति में खुश रहने की हैबिट। फोर्थ, लोगों को मदद करने की आदतें। फाइव, ट्रेनिंग लेने की आदत। सिक्स, हार्डवर्क और स्मार्ट वर्क करने की आदत। सेवन, अच्छे दोस्त सिलेक्ट करने की आदत, क्योंकि जब गोल्स बदलते हैं तो संगत बदलती है। पॉइंट नंबर एट, पैसे कमाने की आदत। पॉइंट नंबर नाइन, जिंदगी भर बड़े गोल्स लेने की आदतें। पॉइंट नंबर टेन, एनालिटिकल थिंकिंग की आदतें। पॉइंट नंबर इलेवन, घर में और बाहर टीम में काम करने की आदतें। पॉइंट नंबर ट्वेल्व, हेल्दी और न्यूट्रिशियस खाना खाने की आदतें। पॉइंट नंबर थर्टीन, हमेशा खुद से पढ़ाई करने की आदतें। तो ये सभी आदतें और ऐसे बहुत सी आदतें हैं जिनके बारे में मैं भी आपने कभी ना कभी सोचा होगा, लेकिन यहाँ पे हम बड़ी-बड़ी लिस्ट बनाने वाले हैं और एक स्ट्रैटेजी, एक एक्शन प्लान बनाने वाले हैं कि ये आदतें हमारे बच्चों में जाने के लिए हम किन स्ट्रैटेजीज, किन एक्शंस का इस्तेमाल करने वाले हैं जिनकी वजह से ये सब आदतें, ये ऐसी सोच, ये ऐसे बिलीफ्स, ये ऐसा स्वभाव, ऐसा दृष्टिकोण, ऐसा वर्तन उसमें आपके बच्चों में जाने वाला है। तो ये कोर्स एकदम बेस्ट है। और जब मैं लंदन में था तभी मैंने पेरेंटिंग के ऊपर कम से कम वहाँ पे दस कोर्सेज किए थे और इन कोर्सेज को करने के बाद मुझे समझ में आया कि वर्ल्ड के जो Successful लोग हैं उन्होंने अपने बच्चों को Successful करने के लिए कौन-कौन सी स्ट्रेटेजीज का यूज़ किया था, कौन-कौन सी कंसेप्ट का यूज़ किया था, कौन-कौन सी टेक्निक का यूज़ किया था। तो वो इस कोर्स से मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो ये कोर्स एक्चुअली किन के लिए है? So first is mom and dad के लिए तो कंपलसरी है। Second, elder brother and sister. Third, अगर घर में अंकल आंटी है, अगर नहीं भी है लेकिन अगर हमारा अंकल और आंटी से इंटरेक्शन ज़्यादा है तो उनके लिए भी ये कोर्स है। पॉइंट नंबर फोर, ग्रैंड पेरेंट्स, अगर घर में है या नहीं है तो भी ग्रैंड पेरेंट्स ने इन इस कोर्स को करना चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव, मेड्स और हाउस असिस्टेंट्स, अगर आपके घर में ट्वेंटी फोर आवर हाउस असिस्टेंट है तो उन्हें भी इस कोर्स को करना ज़रूरी है। पॉइंट नंबर सिक्स, आपके बच्चे जिस स्कूल में जाते हैं या जो जिस क्लासेस में जाते हैं या प्राइवेट ट्यूशन पे जाते हैं तो उनके टीचर्स ने भी इस कोर्स को करना ज़रूरी है। पॉइंट नंबर सेवन, आपके बच्चे अगर हॉबी क्लासेस में जाते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में जाते हैं, तो उनके कोचेस, उनके टीचर ने भी करना चाहिए। पॉइंट नंबर एट, अगर आपके बच्चे स्पोर्ट्स क्लब में जाते हैं तो उनके कोचेस ने भी करना चाहिए। Point number nine, any other people those who are in contact with your child repeatedly. इसका मतलब यह है कि आपके बच्चों के कांटेक्ट में आने वाले जो रिपीटेडली लोग होते हैं तो उन सब ने ये कोर्स करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप मम्मी पापा हो तो आपको इस कोर्स को करना ही करना है, लेकिन बच्चे बाकी के लोगों के कांटेक्ट में जाते हैं तो उनके सबकॉन्शियस माइंड पर वो लोग भी अपना सॉफ्टवेयर, अपनी बिलीफ्स, अपनी सोच इंस्टॉल कर सकते हैं। मतलब आपके बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में ये बाकी के लोग उनके एक्सपीरियंस से, उनके नॉलेज से, उनके बिलीफ से, ये सब मिलके इंफॉर्मेशन जो देने वाले हैं आपके बच्चे के सबकॉन्शियस माइंड में, वो आपके बच्चों के माइंड में एक बिलीफ का प्रोग्राम बनने वाला है। और अगर ये बिलीफ का प्रोग्राम आपको बेस्ट चाहिए तो आपके बच्चों के कांटेक्ट में रिपीटेडली जितने भी लोग आते हैं तो आप उन्हें भी इस कोर्स के बारे में बोलो और हो सके तो उन्हें भी इस कोर्स को एक बार करने के लिए कंपलसरी करो या उनके, उनको थोड़ी रिक्वेस्ट करो। अगर ये होता है तो आपके बच्चों में आने वाली इंफॉर्मेशन, आने वाला फाइव सेंसेस से इनपुट ये बेस्ट होगा, उससे आपके बच्चों के सबकॉन्शियस माइंड में best belief, best thought, best thinking, सोच डेवलप हो जाएगी। इससे आपके बच्चों का वर्तन अच्छा बनेगा, उनका, उनकी आदतें अच्छी बनेंगी, उनकी सोच अच्छी बनेगी, उनके बिलीफ्स अच्छे बनेंगे। तो ये सब अगर आप करते हो तो आप आपके बच्चों को डेवलप करने के लिए ट्रू प्रैक्टिस करते हो। सो, तो इस कोर्स को शुरू करने के लिए आपको क्या करना है, आप The Corporate Coach इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर पर जाके डाउनलोड करो, फिर वहाँ पे पेरेंटिंग कैटेगरी है उस पर क्लिक करो और क्लिक करने के बाद आप पेरेंटिंग के सभी हंड्रेड चैप्टर्स के वीडियोस देख सकते हो। फिर आपके पास अगर एक डिस्काउंट कोड है तो आप उसे एंटर करके आपको डिस्काउंट मिलेगा। और मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस कोर्स से आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। आप आपके बच्चों को आइडियल चाइल्ड बनाने वाले हो। आपने अगर इस कोर्स को एक बार किया तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि आप इस कोर्स को, इन हंड्रेड वीडियोस को कम से कम चार या पाँच बार देखोगे और आप आपके जो दोस्त है, रिलेटिव्स है, उनको भी रिकमेंड करने वाले हो। So welcome to parenting course and I wish you all the best. Thanks for watching this video. All the best. Bye bye, take care.